अब मेरे साथ रहना, बहुत बड़ा स्टैंडर्ड है। अब ये बेसिकली यहाँ पे इस चैप्टर में ऑडिट रिपोर्ट में है ना, स्टैंडर्ड से भरा हुआ चैप्टर है। इसके लिए जो यूट्यूब पे जो मैंने स्टैंडर्ड्स अपलोड किए हैं ना, उनमें ये 700 की सीरीज नहीं, क्योंकि ये मैं क्लास में पढ़ाता हूँ, तो जो भी चीजें मैंने क्लास में पढ़ाई हुई है वो यूट्यूब पे नहीं है, बराबर के नहीं, बाकी तो सब यूट्यूब पे है, बराबर। सो अब आपको पढ़ना है 700, forming an opinion and reporting on financial statements. अब मैं कुछ बहुत भारी चीजें बोलूंगा, आपका दिल बहुत खुश हो जाएगा, एकदम ध्यान से सुनना। Audit report on financial statements, शुरुआत से अपन बात करते हैं कुछ स्टैंडर्ड्स की। अगर जब बात कर रहे हैं यहाँ पे तो जरा अपन कुछ अच्छी चीजें बात करते हैं। अभी लिखना नहीं, अभी सिर्फ और सिर्फ मेरे प्रवचन को सुनना, बहुत मजा आएगा आपको, ठीक है ना। अब जैसे हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, forming an opinion and reporting on financial statements is what is SA 700। You first you form a opinion and then you express, that is report your opinion on the financial statements. पहले बनाओ फिर रिपोर्ट करो, उसके लिए यहाँ पे ये 700 दिया है। बट ये आता कैसे है 700 तक, समझने की कोशिश करना। जब हम लोग बात करते हैं स्टैंडर्ड्स की, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग, आपको मालूम होगा कि अलग-अलग तरीके के स्टैंडर्ड्स होते हैं। Standards on audit which is very common because वो बहुत ज्यादा है, बट साथ ही साथ we have standards on assurance engagement, standard on related services, standards on review engagement, बराबर कि नहीं। S A, S R E, S A E, ये सब बहुत सारी चीजें हैं ना अपने पास, बराबर कि नहीं। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये S A, S R E, S R S, S A E, इनकी एप्लीकेबिलिटी अलग-अलग है। स्टैंडर्ड्स का फर्स्ट लेक्चर आप यूट्यूब पे देखोगे ना, तो उसमें मैंने बकायदा सिर्फ आधा घंटा तो एक घंटा तो उस पर ही बात करी है मैंने। हर एक S A, S R S, S R E, S A E की एप्लीकेबिलिटी अलग-अलग है। When we talk about SA audit, SA, it is about what? Providing assurance services. Assurance services के अंदर दो टैब आते हैं, on audit of historical financial statements and other than financial statements. ऐसे अपन बात करते हैं, एक जिसमें रीजनेबल अश्योरेंस, फिर एक में लिमिटेड अश्योरेंस होता है, फिर एक में जिसमें अश्योरेंस ही नहीं देते, तो जिसमें अश्योरेंस ही नहीं है वो होता है SRS, related services like accounting वगैरह। क्योंकि अकाउंटिंग वगैरह करने में अपन कोई सामने वाले थर्ड पार्टी का कोई कॉन्फिडेंस बढ़ा रहे क्या अपन? नहीं, we are just doing the accounting and giving it, उससे कोई किसी का कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ा रहे, we are not expressing any opinion on it, therefore वो एसआरएस आता है।
जब अपन audit on historical financial statements करते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स करते हैं ना, तब जाके SA एप्लीकेबल होता है। When you read any of the SA, आप देखो ये 700 में भी एंड में क्या लिखा हुआ है, on the financial statements. So whatever you do बराबर on financial statements and give a reasonable assurance, SAs are applicable. What is applicable? SAs are applicable. My dear friends, try to understand now. अभी हम लोग बात कर रहे हैं ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की। नाउ अब जब हम लोग ऑडिट ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात करते हैं ना, so you have to conduct your work in a sequential manner. कैसे, जरा ध्यान से सुनना है। सबसे पहले जब अपन ऑडिट करने जाते हैं ना, तो ऑडिट करने जाने के पहले ही आपको एक SA मिल जाता है रास्ते में, वो होता है SA नंबर 200। वो आपको ज्ञान देगा about overall objectives of independent auditor. मेरी बात को समझना, बहुत मजा आएगा आपको। वो आपको आपके ओवरऑल ऑब्जेक्टिव्स बताएगा कि बोलता है you have to work in accordance with integrity, objectivity, professional competence and due care, professional scepticism, professional judgement. अच्छा, हम लोग को वैसा काम करना है, that is our overall objective of an independent auditor. ये पहले शुरुआत में ही आपको SA 200 बोल दिया, ईमानदारी से काम करना, प्रोफेशनल जजमेंट इस्तेमाल करना, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रखना, बराबर के नहीं, एथिकल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करना, ये सारी चीजें कौन बोलता है आपको? SA 200। उसके बाद हम लोग बोले okay SA 200, I do my work according to that, let me go ahead. जा रहा हूं आगे, वैसे ही और एक स्टैंडर्ड मिल गया मुझे, बोलता है SA 210, agree the terms of engagement. बोलता है ए भाई काम करने के पहले अपने आप को संभाल लेना, वो क्लाइंट लोग है ना, वो चैप्टर होते हैं, तू एक काम करेगा बाद में वो बोलेंगे कि ये तुमने ये काम किया ही नहीं, हमारी बात हो चुकी थी, ऐसा हो गया, तुमने तुम्हारा काम पूरी श्रद्धा निष्ठा ईमानदारी के साथ नहीं निभाया, you are guilty of professional misconduct, जाओ जेल, ये करो वो करो। तो हम अभी आपको बोल रहे हैं SA 210 के मुताबिक you have to agree the terms of engagement, जिसके अंदर आप आपके काम का स्कोप, ऑब्जेक्टिव डिसाइड कर लो, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी डिसाइड कर लो, किस तरीके का ओपिनियन देना है, किस फॉर्म का रिपोर्ट देना है डिसाइड कर लो, मैनेजमेंट आपको क्या-क्या, अ, सा-, सपोर्ट करेगा, क्या-क्या इंफॉर्मेशन देगा, क्या वो उसको अग्री करते हैं या नहीं करते हैं, वो आप चेक कर लो, उसके बाद ही आप आगे बढ़ना। तो मैंने कहा भैया बात तो गजब की करी है तुमने। तो SA 210 की बात में खुश हो गया और मैंने बोला कि management let us now agree the terms of engagement. Management बोला ओके अग्री कर लेते हैं। जब एकदम हो गया अग्रीमेंट तो मैं बोला अब काम करूं, अब फाइनली करूं। तो अब तीसरा हिस्सा आ गया बीच में, बोले तू काम करने जा रहा ना भाई, रुकना। बोला अब क्या हो गया भाई? बोलते हैं देखना काम करेगा ना तो अच्छा से क्वालिटी मेंटेन करेगा।
तो आया कौन सा SA? SA 220, quality control on audit of financial statements. एक होता है सब पे एप्लीकेबल होने वाला एस क्यू सी वन, जो सब पे S A E, S R E, S R S, S A सब पे एप्लीकेबल होता है, वो होता है S Q C one. But specifically audit on financial statements पे क्वालिटी मेंटेन करना है तो आता है कौन सा? SA 220। SA 220 बोलता है देख भाई तू एंगेजमेंट पार्टनर है, तेरी ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी है to maintain the quality. Okay, you should be independent throughout the course of audit. Independence is a state of mind and, uh, appearance. बराबर, the third party should reasonably conclude that the auditor is independent. बराबर, the auditor's integrity, objectivity and professional competence has not been compromised. दिखना बहुत इंडिपेंडेंट बहुत जरूरी है। मैंने कहा हाँ भाई सही बात कर रहा है तू तो। तो you should maintain quality and quality maintain करने के लिए आपका होना चाहिए इंडिपेंडेंट। हो जाएंगे इंडिपेंडेंट। फिर उसके बाद मैंने बोला अब तो कर लो ऑडिट, तो बोलते हाँ कर लो। तो ऑडिट करना शुरू किया, शुरू किया, शुरू किया। वैसे और एक ऐसे 230 बीच में से आ गया, क्या कर रहे हो? बोला कुछ नहीं ऑडिट कर रहा हूँ। बोला अरे सुनना, वो ऑडिट करेंगे ना तो जो जो पेपर वगैरह होगा ना वो 7 साल के लिए मेंटेन करना, डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करना। It will help you in the court of law to act as an evidence that the work was properly planned and performed and the opinion reached was properly based on these records. हाँ रे बहुत सही बोल रहा है, डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करना है मेरे को। मैं पूछा कितने साल के लिए मेंटेन करूँ? बोलते 7 साल के लिए मेंटेन कर लेना, हाँ, बोल रहा हूँ अभी। और अगर ये पेपर्स अगर तू एक फाइल में बना दे तो वो बन जाएगा तुम्हारा audit file, audit working papers या वर्कबुक। मैं कहा बहुत सही है। फिर अब मैंने वर्किंग पेपर्स मेंटेन कर रहा हूँ सब कुछ वगैरह वगैरह। फिर देख रहा था कुछ तो भी ऐसे गड़बड़ नजर आ रही है ऑडिट करते करते करते। तो फिर आया ऐसे 240, बोला देखो ऑडिटर ऐसे तेरी जिम्मेदारी नहीं है फ्रॉड वॉड डिटेक्ट करने की, तू इतना लोड मत ले, तू कर रहा है ऑडिट तो कर बराबर से, बट फ्रॉड वॉड तेरी जिम्मेदारी नहीं है। बट सुन, तू जब ऑडिट करेगा ना तो कभी कभी तेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी फ्रॉड को डिटेक्ट करने की एक्टिवेट हो सकती है। मैंने कहा क्या बात कर रहा है, कब? मेरे को तो बोला गया था सिर्फ ट्रू एंड फेयर व्यू देना है, तो detection is not the primary responsibility of the auditor, why will I detect it? तो बोलते हैं देख, you don't have to detect, but first you have to obtain reasonable assurance that financial statements are free from material misstatement. Then after obtaining you have to consider the possibilities of risk. Risk may come because of error or fraud, and when there is fraud the risk is high. And if in this fraud, if it is the management fraud, risk is too high, barabar, as compared to the employee fraud. And you should always maintain an attitude of professional skepticism. You remember SA 200 told you, है ना? हाँ. And then if you find any suspicious activity, barabar, then you have to do what? Detect that errors and fraud. That time your responsibility will be activated. I was like, thank you, thank you very much. फिर जैसे ही एक ने ज्ञान देना शुरू कर दिया ना, बाकी के लोग मानते नहीं है, सब लोग ज्ञान देना शुरू करते। फिर अपन देखते हैं एक कोई ज्ञान बांटना शुरू करता है, सब लोग अपना अपना एक्सपर्ट ओपिनियन देना शुरू करते। तो आया ऐसे 240, 240 बोल थ्रू 250 आया, बोलता है सुन तू डिटेक्ट भी कर रहा है तो काम करना, लॉ से कंप्लायंस हो रहा है नहीं हो रहा वो भी तू देख ले। 260 आया, वो बोलता है तू कम्युनिकेट भी कर लेना अबाउट द वीकनेसेस। 265 बोलता है यू आल्सो कम्युनिकेट टीसीडब्ल्यूजी को, इंटरनल कंट्रोल के वीकनेस को। मैं बोला आपको ही बचा है और वो बोलता है 299।
जब दो लोग मिलके काम कर रहे हैं ना, तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मतलब काई की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि तुम अपना काम बांटो, बराबर के नहीं? जो जितना कोई काम कर रहा है तुम उतने उतने के लिए रिस्पॉन्सिबल रहोगे। आई बात समझ में? और जो काम तुमने बांटा नहीं है, इकट्ठा कर रहे हो, उसके लिए तुम जॉइंट एंड सेवरल लायबल होंगे। हिस्सा 299 बोला, बोला आप कुछ बचा है क्या कोई? बोलता नहीं। तो अगर आप देखोगे 200 टू 299 की सीरीज में सब लोग बता रहे हैं कि ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। पूरा कोडिफिकेशन उसका 200 to 299 is about what the responsibilities of the auditor. मैं बोला अब करूँ काम? बोला हाँ। सबने रिस्पॉन्सिबिलिटी बता दी, बट फिर आगे 300 आके बोलता है भैया सुनो, आपने आपका जो ऑडिट है ना वो पूरा प्लानिंग के साथ करना चाहिए। You should know your terms of engagement, the statutory requirements, बराबर, legal responsibilities, the accounting policy adopted by the client, materiality, identify the areas based on materiality, सब कुछ आपको प्लान करके जाना है आपको। आई बात समझ में आपको? So you prepare your audit in the planned manner. और ये प्लानिंग का जो है ना, ये आपका जो चैप्टर है ना, पहला चैप्टर जो है ना आपका, वो प्लानिंग के बारे में बोलता है, audit strategy, planning and execution, या ओल्ड सिलेबस में audit planning, strategy and programming, बराबर के नहीं? तो आपको इस हिसाब से आपको आपका क्या करना है, ऑडिट आपको 300 के हिसाब से प्लान करना है। मैं बोला ठीक है प्लान कर लूंगा। आगे फिर अब आता है SA नंबर 315, बोलता है प्लान करने के बाद you have to identify and assess the risk of material misstatement through understanding the entity and its environment. मतलब क्या कहना चाहते हो? वो बोलता है जब तू अभी प्लान कर रहा है ना ऑडिट, अब, अब तू परफॉर्म करेगा। So 300 and 400 series is about what? Planning and performing. When you plan, now you have to perform. But when you are performing, at that point of time, you have to identify and assess the risk of material misstatement. The SAs do not consider control risk and inherent risk separately. The combined assessment of inherent risk and control risk is together called as risks of material misstatement. जो रिस्क कंट्रोल लगाने के पहले ही मौजूद होती है उसे कहते हैं कंट्रोल रिस्क, और उस रिस्क को प्रोटेक्ट करने के लिए जो कंट्रोल्स लगाते हैं उन रिस्क को कहते हैं कंट्रोल रिस्क, सॉरी उन्हें कहते हैं कंट्रोल्स। और अगर कंट्रोल्स नाकाम हो जाए, कंट्रोल्स फेल हो जाए, तो उस रिस्क को अपन कहते हैं कंट्रोल रिस्क। एंड दोनों कंट्रोल रिस्क और इनहेरेंट रिस्क को मिला के अपन बोलते हैं क्या? रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट। समझने की कोशिश करना, अगर कंट्रोल रिस्क ज्यादा है मतलब कंट्रोल्स बुरे हैं, मतलब एरर्स एंड फ्रॉड्स होने के चांसेस ज्यादा है, इसका मतलब इनहेरेंट रिस्क ज्यादा है। सो दोनों में डायरेक्ट रिलेशनशिप है। बट जब अपने को दिखता है इनहेरेंट रिस्क ज्यादा है तो अब अपन क्या ये इनहेरेंट रिस्क कम है या ज़्यादा है, ये अपन कब फाइंड आउट कर सकते हैं? कब फाइंड आउट कर सकते हैं कि जब अपने को पता चलेगा एंटिटी और उसके एनवायरनमेंट के बारे में। तो इसके लिए 315 बोलता है you identify and assess the risk of material misstatement through understanding the entity. Logically ना, फर्स्ट आप जिस बिजनेस का ऑडिट करने जा रहे हो, जैसे आप अभी ऑफिस में भी करते हो, पहले तो आपका बॉस आपको बोलता है ये उस कंपनी का लास्ट ईयर का ऑडिट है, ये फाइल है, तू पढ़, so that you understand the entity, in what manner their work is being performed, you understand their environment, you understand कौन से कौन से कंट्रोल्स लगे हुए। फिर उसमें आप क्या करते हो, you think about inherent risk को और सिंप्लीफाई करता हूं आपके लिए, you think about what can go wrong. क्या बोल रहा हूं मैं, क्या गलत हो सकता है, what can go wrong. As an auditor you have to think when you are identifying and assessing risk of material misstatement. Sir अभी तक समझा नहीं, क्लियर आइडिया आई नहीं सर। अब जैसे आप कोई ऑर्गेनाइजेशन में जाते हो ना, तो आपको बैठे बैठे बस सोचना है यहाँ पे कि यहाँ पे साला क्या गलत हो सकता है। जो जो गलत हो सकता है आप वो सोचते हो ना, उसको अपन बोलते हैं inherent risk, because you are thinking this before internal controls. आपने ये नहीं सोचा कि यहाँ पे उस चीज के रिलेटेड कंट्रोल है या नहीं है, बट बस आप बैठे बैठे आप क्या सोचते हो कि यहाँ पे ये गलत हो सकता है, आपको मालूम नहीं उसके लिए कंट्रोल है या नहीं है। फिर आप list of possibilities of risk आप निकालते हो ना, उसके बाद आप मैनेजमेंट को बुलाते हो इधर आ, और फिर मैनेजमेंट को बोलते हो देखो हमको लगता है ये ये रिस्क है, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए आपके पास क्या क्या कंट्रोल्स है। तो आपने जो इनहेरेंट रिस्क सोची थी ना, उससे रिलेटेड आप मैनेजमेंट को पूछते हो, इससे रिलेटेड कंट्रोल्स बताओ। फिर मैनेजमेंट आपको वो वो कंट्रोल्स बताता है, तो वो कंट्रोल्स बन जाते हैं आपके कंट्रोल्स रेलेवेंट टू ऑडिट। अब सारे कंट्रोल्स थोड़ी चेक कर सकते हो, और सारे कंट्रोल्स चेक करने बैठोगे तो आपका ऑडिट कभी हो ही नहीं पाएगा पूरा। तो इसके लिए आप पहले सोचते हो कि ये एरिया में क्या क्या गलत होगा, आप ये गलतियां सोच के फिर मैनेजमेंट को बोलते हो बताओ इससे रिलेटेड कंट्रोल्स क्या है, फिर मैनेजमेंट आपको कंट्रोल बताएगा, फिर आप वो कंट्रोल्स को चेक करोगे, बराबर। फिर कंट्रोल चेक करने के बाद दो बातें पता चलेगी, एक तो कंट्रोल अच्छे या बुरे हैं। अगर कंट्रोल बुरे हैं तो डायरेक्टली कंक्लूड मत कर लेना कि यहाँ पे इनहेरेंट रिस्क ज्यादा है करके, नहीं। फिर मैनेजमेंट को पूछेंगे या अपन खुद से ढूंढेंगे इससे रिलेटेड कोई अल्टरनेटिव कंट्रोल है क्या, एक नहीं चल रहा है इससे रिलेटेड दूसरा अदर वे राउंड कुछ होगा ना। बट अगर दूसरा कंट्रोल भी नहीं मिलता या दूसरा कंट्रोल भी निकम्मा है तो अपन ने बोल देना कि we can not rely on this controls, and then you do what you give that in give the comment that inherent risk is high. आई बात समझ में आपको? Any difficulty? नो। तो ये सारी चीजें आप कब कर सकते हो? When you understand the entity. But remember ये सारी चीजें आपको करनी होगी बेस्ड ऑन व्हाट मटेरियलिटी। वो अगला स्टैंडर्ड SA 320 आके बोलता है।
You have to only focus upon the things that can influence the economic decisions of the users of financial statements taken on the basis of financial statements. तो SA 320 आता है और वो बोलता है भैया देखो आपको पूरा जो काम करना है ना मटेरियलिटी के बेसिस पे करना होगा। ऐसा तो कैसे करें मटेरियलिटी? तो वो बोलता है देखो सबसे पहले you have to set a benchmark, बराबर के नहीं? बेंचमार्क सेट करना मतलब क्या है कि देखो जैसे अपन बोलते हैं कि ये एक स्टैंडर्ड लाइन है, इसके ऊपर एक बेंचमार्क सेट करना, इसके ऊपर गया मतलब क्या है कि ये आपका डिसीजन अफेक्ट कर सकता है, इसके नीचे अगर कोई मिसस्टेटमेंट होगा ये आपका डिसीजन अफेक्ट नहीं करेगा। मतलब this is the line what we call it as what the materiality level. आई बात समझ में? मटेरियलिटी लेवल सेट किया इसके अंदर, इसके ऊपर गया डिसीजन अफेक्ट होएगा, इसके नीचे डिसीजन अफेक्ट नहीं होएगा। तो this level is called as what materiality level, बराबर के नहीं? आई बात समझ में आपको? This materiality level is to be set as the basis of the percentage criteria. मतलब misstatement as a percentage of sales, misstatements as a percentage of fixed asset. आप वो अमाउंट जो निकालोगे ना, वो अमाउंट परसेंटेज बेसिस पे जो आप निकालोगे, that will help you to set the benchmark level for materiality. Remember whatever percentage you set is a matter of auditor's professional judgment, बराबर? क्योंकि materiality is a subjective term, it varies from person to person. So what percentage I will fix, I will set is a matter of auditor's professional judgment. Any difficulty till here? No. But अब क्या होता है, मटेरियलिटी लेवल तो मैं सेट कर लेता हूं, दोस्तों बात को समझना, मटेरियलिटी लेवल तो सेट कर लेता हूं, बट कभी-कभी क्या होता है, मेरे पास ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोल रहा हूं, मटेरियलिटी लेवल तो सेट हो जाती है बट अपन उसको मद्देनजर रखते हुए काम नहीं करेंगे। क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी अगर मैं इसी लेवल को मद्देनजर रखते हुए काम करता हूं और अगर मुझे एरर्स कुछ यहां पे मिलते हैं, बराबर, रियल लाइफ में चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं एक्चुअली कि that this misstatement may exceed the materiality level. So to safeguard that, इस मटेरियलिटी लेवल के नीचे मैं एक लेवल सेट करता हूं called as the performance materiality. Performance materiality is the materiality set at less than materiality level so that the aggregate of uncorrected or undetected misstatements may be less. तो बोलते हैं ना अपन, मेरे को जैसे अपन बोलते हैं ना कि मैं जैसे अपन जैसे अभी क्रिकेट खेलते हैं, मान लो सामने वाले को टारगेट है 300 रन जीतने के लिए, बट अपन क्या खेलते समय अपन क्या मानते हैं, चलो अपन अज्यूम करते हैं कि उसको टारगेट अपना 250 ही है, बराबर, तो अपन 250 के हिसाब से उसको डिफेंड करने की कोशिश करते हैं, बट अगर 250 के ऊपर भी गया तो कम से कम उसको 300 के नीचे तो रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं ना। ऐसी बात हो गई वो। तो दैट इज परफॉर्मेंस मटेरियलिटी। काम करने की मटेरियलिटी अलग है ना, ओवरऑल मटेरियलिटी लेवल अलग। आई बात समझ में? तो ये पूरा ज्ञान गणित किसने दिया ये? इसे नंबर 320। आई बात समझ में आपको? फिर अपन ने रिस्क को आइडेंटिफाई किया बेस्ड ऑन मटेरियलिटी। अब करे क्या, तो अपने को दिखता है कि कंट्रोल रिस्क ज्यादा है, इनहेरेंट रिस्क उसके वजह से ज्यादा है और वो मटेरियल है। That is nothing we call, call it as what, material misstatement. 315 and 320 combined together, material misstatement boss.
तो अब मुझे मटेरियल मिसस्टेटमेंट दिख रही है तो क्या करूं, मैं चुप बैठूं क्या? नहीं। फिर आता है SA नंबर 330। 330 बोलता है response to the assessed risk, मतलब फिर वो आपको बोलता है कि आपको कितना डिटेक्शन करना है, कितना चेकिंग करना है। आई बात समझ में? That is SA number 330, response to assessed risk. मजा आ रहा है, स्टैंडर्ड पढ़ रहे हैं अपन पूरे। फिर आता है नेक्स्ट SA नंबर कौन सा, 402, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। आधे बच्चों को तो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन कभी जिंदगी में पल्ले ही नहीं पड़ा है। एक तो 402 और एक 43, अ, ऐसे कुछ तो भी एक एस आर ई है, कुछ तो भी एक 4302 ऐसा कुछ तो भी है, नहीं 4502 ऐसा कुछ तो है, हाँ 3402, परफेक्ट। तो वो जो है ना उसमें भी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की बात है। अब दोस्तों व्हाट इज सर्विस ऑर्गेनाइजेशन? अब बहुत सी बार क्या होता है ना, कॉन्सेप्ट समझ जाना, स्टैंडर्ड बहुत ईजी है। फिर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में होता क्या है, बहुत सी बार अगर मैं कंपनी हूं तो मुझे मेंटेन करना है क्या, मुझे, अ, एचआर डिपार्टमेंट मेंटेन करना है, मुझे प्रोडक्शन लाइन मेंटेन करना है, मुझे पैकेजिंग मेंटेन करना है, मुझे सेल्स मेंटेन करना है, बहुत सारी चीजें मुझे कंपनी में चलानी है मुझे। So what happens, it becomes a very hectic और tedious task for me to say to manage thousands of employees by myself. तो मैं इतनी मेहनत नहीं करना चाहता हूं, तो मैं क्या करता हूं, मैं इसको आउटसोर्स कर देता हूं। मैं बोलता हूं कि एक काम करो, तुम्हारा ऑर्गेनाइजेशन मेरा पूरा पूरा एचआर का सम-, स-, पूरा संभालेगा वो। आई बात समझ में? Right from attendance to recruitment to salary disbursement, everything you are going to do it. You are providing me services in respect to HR. अब इसकी सर्विसेज क्या मेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड है क्या? हाँ, क्योंकि मैं सैलरी एक्सपेंसेस दिखाता हूं मेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में। मेरा ऑडिटर आता है और मुझे पूछता है कि हर्षद सर, आपके ऑर्गेनाइजेशन में, अ, सैलरी से रिलेटेड क्या-क्या कंट्रोल से मुझे देखना है, बताइए। मैं बोलता हूँ बॉस सॉरी, मैं तो सैलरी मेंटेन ही नहीं करता हूँ, मैं थर्ड पार्टी को दे रखा हूँ, वो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है। अरे यार, अब ऑडिटर कंफ्यूजन में आ गया, अपने ऑर्गेनाइजेशन तो मेंटेन नहीं कर रहा है, तो कोई थर्ड पार्टी ऑर्गेनाइजेशन मेंटेन कर रहा है, बराबर। तो अब ऑडिट परफॉर्म करने के लिए ऐसे कहता है कि you can also check the internal controls of the service organisation और the working of the service organisation providing services to us, so that उसके वर्किंग स्टाइल पे अगर कॉन्फिडेंस आ गया तो ऑटोमेटिकली अपने काम पे, that is service organisation SA 402। फिर पूरा ये सब काम करने के बाद SA 450 आता है और बोलता है you evaluate those identified misstatements कि आपको पता चलेगा एक्चुअली कितनी गलती है कितनी नहीं है। And then for doing all those things you need what? Evidence. तो entire SA 500 series talks about what? Evidence. 500 you obtain sufficient and appropriate audit evidence. 501 you obtain evidence in respect of litigation and claims, inventory and segment information. उसके बाद अपन बात करते हैं आपको एविडेंस ऑब्टेन करना है तो you do it what through SA 505 external confirmation.
510 अगर फर्स्ट टाइम आप ऑडिट कर रहे हो किसी एंटिटी का तो you have to check the opening balances, बराबर, to check whether it has been correctly brought forward और the accounting policies adopted by them are consistently applied. फिर अपन बात करते हैं SA 520 एनालिटिकल प्रोसीजर्स की। एनालिसिस करो with the financial to financial और फाइनेंशियल टू नॉन फाइनेंशियल और विद दी क्या बोलते हैं उसको प्रायर पीरियड एंटिसिपेटेड रिजल्ट्स और इंडस्ट्री इंफॉर्मेशन, आप उसे एनालाइज करो। फिर आपको ऐसी गलतियां मिलेगी जो शायद आपको पहले पता नहीं थी, क्योंकि आपने एनालिसिस किया, ऐसा ऐसा होगा तो वैसा वैसा होना चाहिए। But remember, analytical procedure provides you with the evidence, but it does not provide you with the corroborative evidence. Sir, मतलब क्या? Corroborative evidence मतलब वो आपको confirming evidence provide नहीं करता, ये सिर्फ आपको दिखाता है कि यहां पे गलती हो सकती है। That is analytical procedure में लिखा गया SA 520 में कि it is an attention directing process. ये आपकी ध्यान आकर्षित करने की प्रोसेस है। उसमें आपको कॉन्क्रीट एविडेंस मिलेगा नहीं, बट आपको एक हेड स्टार्ट देगा कि this is the area where you have to look. But पूरा करना मुमकिन नहीं है, इसके लिए वो आपको बोलता है SA 530 इस्तेमाल करो, सैंपलिंग करो। कभी-कभी आप कुछ एस्टिमेट्स भी देखते हो, जैसे useful life of an asset, contingent liability, depreciation, it is based on what? The accounting estimates. Accounting estimates कौन करता है? मैनेजमेंट। मैनेजमेंट के अकाउंटिंग एस्टिमेट्स को आइडेंटिफाई करना is an inherent limitation of the audit. So therefore SA 540 आता है और देखो कि वो एस्टिमेट्स रीजनेबल है या नहीं। SA 550 रिलेटेड पार्टीज, देखिए रिलेटेड पार्टीज ट्रांजैक्शन करने से कोई भी कानून आपको मना नहीं करता। मेरी बात को समझना, आप रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस कर सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। बट क्या होता है ना, मोस्टली द फ्रॉड वाले जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, the major chances are that it may be conducted with the related party. So you have to check related parties thoroughly. Moreover related parties जब आप चेक करते हो ना, so there is an inherent limitation in the audit that auditor cannot identify all the related party transactions. Try to understand मैं क्या बोल रहा हूं। क्यों? क्योंकि आप समझो अगर ये क्लाइंट है मेरा, मैं उसको बोलता हूं भैया आपके सारे रिलेटेड पार्टीज की लिस्ट दीजिए मुझे, अगर इसने कोई एक दो लिस्ट में नाम न, एक दो नाम नहीं दिए उस लिस्ट में, तो am I in a position as an auditor to find out each and every related party? No, it's an inherent limitation. Next अपन बात करते हैं 560 सबसीक्वेंट इवेंट्स। सबसीक्वेंट इवेंट्स क्या होते हैं? ऑडिट रिपोर्ट दे, फाइनेंशियल ईयर खत्म हो गया, ऑडिट रिपोर्ट देने के पहले उस बीच में जो घटनाएं घटती है which has an impact on the auditor's opinion, auditor need to consider that. आई बात समझ में? That is subsequent event. ऐसे 570 going concern, auditor also has to report As per SA 570 about the entity's ability to continue as a going concern. उसके लिए उसको अलग-अलग इंडिकेशंस मिलते हैं, फाइनेंशियल, ऑपरेटिंग एंड अदर्स, कि जैसे अगर कोई लीज रिन्यू नहीं हुई, फाइनेंस अगर कोई नहीं, अगर मेजर कॉन्ट्रैक्टर अगर चला गया होगा तो लॉसेज हो सकते हैं। तो उसमें आपको चेक करना है कि is entity in a position to continue as a going concern, उससे रिलेटेड आपको sufficient appropriate audit evidence obtain करना पड़ेगा। 580 रिटर्न रिप्रेजेंटेशंस, ऐसे 580 रिटर्न रिप्रेजेंटेशंस, देखिए written representations act as an audit evidence, but it is not sufficient and appropriate audit evidence. That is to say, we cannot use written representations exclusively, but we can use written representations to support other audit evidences. आई बात समझ में आपको? So written representation is not a substitute, but it is a supplementary audit evidence. आपको ये उन लोगों से लेना है रिटन रिप्रेजेंटेशन जो रिस्पॉन्सिबल है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने के लिए और जिसको मैनेजमेंट ने वो पावर डेलीगेट किया है उन लोगों से। अगर इसने अकाउंट्स बनाए नहीं है तो मैं इससे रिप्रेजेंटेशन नहीं ले सकता। I have to take it from the person who has prepared the accounts and who understands the responsibility. ऐसा SA 580 में लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आपको अलग-अलग तरीके के एविडेंसेस आपने प्राप्त कर लिए, बट ये काम करते समय आप किसी और की सहायता अभी ले सकते हो क्या? हाँ, तो उसमें आपको सहायता लेनी होगी अदर ऑडिटर की, ब्रांच के केस में, बराबर के नहीं? बट रिमेंबर, ब्रांच वो 600 जो है ना, सिर्फ ब्रांच के लिए लगेगा, जॉइंट ऑडिटर के लिए नहीं लगेगा, क्योंकि जॉइंट ऑडिटर के लिए ऑलरेडी अपने पास कौन सा SA है, 299। आप इंटरनल ऑडिटर का भी काम यूज कर सकते हो। और अब उसमें 610 में अमेंडमेंट भी था, वो क्या, you can also use the assistance of the internal auditor. दो बातें होती है उसके अंदर, अब बातों को समझना, एक तो उसका काम इस्तेमाल करना और दूसरा जो अब अमेंड हुआ था ना दो, दो, एक दो साल पहले, एक साल पहले, वो क्या था, आप उसका काम तो इस्तेमाल कर सकते हो, अब स्टैंडर्ड कहता है कभी-कभी आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हो, उसको बोलते हो, तू मेरा काम कर ले, बराबर के नहीं, you can take the assistance also. तो उसके लिए कंडीशंस दिया है कि आपने उसका कॉम्पिटेंस देखना है, कहीं अपना कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं हो रहा है ना, इंडिपेंडेंस तो कहीं अफेक्ट नहीं हो रहा है ना, बराबर। तो ये सारी चीजें, और उससे कॉन्फिडेंशियलिटी का अपने को एक, अ, साइन भी लेना है। That is SA 610 and 620 using the work of auditors expert. So अपन लोग एक्सपर्ट्स को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए अब जो ऑडिटर है ना, finally, finally he will come to what his opinion and he will report it, and that is to be done through SA number 700, which we are going to study.
अब बोलना मत रिवीजन बैच में स्टैंडर्ड्स नहीं पढ़ा है सर ने। <laughs> आई बात समझ में? So we completed the entire theme. अगर आप इस स्ट्रक्चर से पढ़ोगे ना, नथिंग लाइक इट, हाँ, पूरे स्टैंडर्ड्स लिंक्ड करके मैंने आपके सामने रख दिए। एंड अगर आप घर जाके रोज अब इस तरीके से, मतलब ये जो मैंने फ्लो दिया ना, इसको ध्यान में रखते हुए अगर रोज एक एक स्टैंडर्ड भी पढ़ोगे, सेल्फ नहीं बोल रहा हूं, ऑलरेडी यूट्यूब पे है, राइट, आपका स्टैंडर्ड्स का टेंशन ही हट गया, टेंशन ही हट गया। फिर बच्चे बोलेंगे स्टैंडर्ड्स का सर हमको बहुत टेंशन आता है। ये कॉमन चीज आप देखते हो बहुत से लोगों में। स्टैंडर्ड्स बहुत ईजी है, वो एक सिर्फ एक बबल क्रिएट किया गया है स्टूडेंट फ्रेटर्निटी ने, या तो बहुत सारे टीचर्स वो यही, यही बबल क्रिएट करते हैं कि standard, standard, standards is everything. Then I don't understand why the institute also give the syllabus के इतने सारे मॉड्यूल्स। लॉजिक है ना, ये चैप्टर्स क्यों दिए फिर अगर स्टैंडर्ड्स ही सब कुछ है तो, राइट? तो स्टैंडर्ड्स नो डाउट इंपॉर्टेंट है, 10 15 20 मार्क के लिए आते हैं, बट उसको अपने को एक क्या बोलते हैं उसको क्वालिटी स्टडी करना है। अपन क्वांटिटी ऑफ टाइम वो 20 मार्क के लिए ज़्यादा डालते हैं, फिर ये इग्नोर कर देते हैं। सो आपको एक लिंक समझ में आया क्या? यस, एकदम सिंप्लीफाइड मैनर में। So now are we good to go form our opinion and report it on the financial statements? Yes. So let's go ahead now. So forming an opinion and reporting on financial statements SA 700. अब ये सारे स्टैंडर्ड्स अपन पूरे पूरे पढ़ेंगे। Okay? Yes. Hmm. Okay. So अब first point, objective to form an opinion on the financial statements and express it clearly through a written report. ये ऑब्जेक्टिव वगैरह छोड़ देना, मतलब मेन जो है ना बेसिक एलिमेंट्स ही है इसका। पर्पस क्या है कि कंपेरेबिलिटी होना चाहिए और कंसिस्टेंसी होना चाहिए, क्योंकि क्या होता है ना, सारे जितने भी चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं पूरे इंडिया में, सब लोग को एक ही फॉर्मेट यूज करना पड़ेगा। अगर सब लोग अलग-अलग तरीके से अपना ऑडिट रिपोर्ट प्रेजेंट करने लग गए तो we as the users of financial statement will not be in a position to understand actually which auditor is trying to say what. Therefore, SA 700 का पर्पस ये है, let us have a consistency so that we can compare it with the other companies or compare it with the previous years, what exactly the auditors want to say. That is the importance of SA number 700. फिर उसके बाद हम लोग अब आगे बढ़ते हैं, and that is the crux of this SA 700, basic elements of audit report.
अब देखो, अब यहाँ पे बैठे हो ना आप लोग, तो वापस जैसे मैंने कल कहा था कि आप लोग यहाँ पे सेमिनार के लिए आए हो। किसके लिए आए हो? सेमिनार। क्योंकि क्या होता है ना, बच्चा जब है ना ये पढ़ने के इंटेंशन से पढ़ता है ना, तो वो जान पे आती है बहुत, बराबर। बट ऐसे ही ज्ञान के लिए, हाँ ऐसा है, हाँ, हाँ। देखो आप कभी डिस्कशन करते रहते ना कोई चीज़ के बारे में, right, you tend to remember it for a longer period of time. But when you are studying anything for the purpose of remembering it, वो जाते ही नहीं दिमाग के अंदर। पहले ही दिमाग उधर फायरवॉल लगा देता है, है ना, वायरस आ रहा है अंदर, फायरवॉल प्रोटेक्ट कर देता है, एंटर करने नहीं देता उसको। So that is the case. So आराम से उसको रिलैक्स मोड पे समझ लेना कि देखो आप लोग ये इंटेंशन से पढ़ो कि मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ ऑलरेडी, अब हो गए ना, मतलब बस बचा के 3 महीने और 2 महीने रिजल्ट के, बस आप लाइन क्रॉस ही कर रहे हो आप अभी, आपका ड्रीम पूरा हो रहा है। फील करो अभी से, क्योंकि जितना आप अंदर से फील करोगे ना, पूरी कायनात इकट्ठा हो जाएगी आपको वो ड्रीम अचीव करने के लिए, बराबर। सो, अब आप सीए बन गए हो and you are attending a seminar. आप क्यों अटेंड कर रहे हो सेमिनार? क्योंकि आपके पास एक बहुत बड़ा क्लाइंट है जो आपके ऑफिस में आपका वेट कर रहा है, बराबर। वो आपको लाखों रुपए देगा एज ऑडिट फीस, बराबर। बट आपको उसको देनी है ऑडिट रिपोर्ट। बट साला पंगा ये हो गया कि मेरे को ऑडिट रिपोर्ट बनाना कैसा है मुझे को वो ही नहीं आता है, ओपिनियन कैसे देना है मेरे को वही नहीं आता है, I don't know that structure. So मैं उससे वो फीस का चेक लेने के पहले, उसको मिलने के पहले, मैं यहां बैठा हूं हर्षद सर की क्लास में ये पता करने के लिए कि सर ऑडिट रिपोर्ट कैसे देना है उतना बता दो, मैं फटाफट बना के उसको साइन करके दे दूंगा, लाख रुपए का चेक ले लूंगा। मजा आएगा ना पढ़ने में फिर ऐसे। और क्लाइंट बैठा है, 1 लाख रुपए लेने, बस एक 10 मिनट सर का प्रवचन सुन लेता हूँ, सॉर्टेड है लाइफ, है ना, राइट। सो चलो बेसिकली में तो बच्चों आप लोग अभी ऑडिट रिपोर्ट बना रहे हैं, बराबर। ऑडिट रिपोर्ट जब अपन बनाते हैं ना, ठीक है, तो आपको ऑडिट रिपोर्ट अपन एक से सामने भी रखते हैं ना आपका। ये भी लेटेस्ट, अ, एचसीसी का हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी जो पुणे में मेट्रोज वगैरह चल रही है ना, तो उसकी ये, अ, बैलेंस शीट है, ये एनुअल अकाउंट्स है उसके। तो अपन, अ, उसकी ही ऑडिट रिपोर्ट देखते हैं। बहुत सारे अलग-अलग तरीके के ओपिनियंस भी दिए हैं उन्होंने, तो वो अपन बाद में तो स्टडी कर ही लेंगे, बट पहले एक अपने सामने एक फॉर्मेट होना बहुत अनिवार्य है। ये रहा अपना ऑडिट रिपोर्ट, सही है, फोकस करना बच्चों। आपको ऑडिट रिपोर्ट बनानी है, एकदम ठंडे दिमाग से पढ़ना है इसको, रिलैक्स एकदम, right. So basic element as per SA 700। पहला जो आता है टाइटल। देखो ऑडिट रिपोर्ट आप बना रहे हो, अभी बैठे हो आप लिखने के लिए, पहले आप लिखेंगे टाइटल। अब ऐसा हेडिंग नहीं देना जैसे बचपन में फॉर्मल लेटर राइटिंग करते थे, ऐसे टाइटल लिखेंगे फिर ऐसे नहीं। टाइटल होगा आपका independent auditors report, this is 700 revised.
So first we will talk about independent auditors report. And ये ऑल टुगेदर नया स्टैंडर्ड है ये, ये अभी अभी आया ना नया, इसका मतलब रंग रूप बदल गया है ना पूरा, पहले अलग था अब अलग हो गया, नया आ गया ये। Introduction, because of the introduction of SA 701, बराबर। फिर 570 का गोइंग कंसर्न का रिक्वायरमेंट आ गया इसके अंदर, बहुत सारी चीजें बदल गई इसके अंदर। सो, पहले आप देखोगे तो आपको देना है क्या, टाइटल। टाइटल में लिखना है आपको इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट। दिखता है कि आपको इंडिपेंडेंट ऑडिटर रिपोर्ट, ऐसा अलग से टाइटल लिखा नहीं उन्होंने, but title is what it should indicate that the report is of the independent auditor. आई बात समझ में आपको? That is title. Title होने के बाद we come to the second point is the addressee. Addressee मतलब किसको रिपोर्ट कर रहे हैं। It depends upon the circumstances of the situation for what you are auditing. जैसे ब्रांच ऑडिटर है, will report to the company auditor. Internal auditor है, will report to the management. Statutory auditor है तो he will report it to the members of the company. When we see over here, can you see to the members of Hindustan Construction Company Limited, addressee. आई बात समझ में आपको? ये 700 के हिसाब से बना है बच्चों। आई बात समझ में आपको? सो फर्स्ट अपना जो है वो क्या है बच्चों, title. Number 2 is what we talk about is the addressee, and then the next part is auditor's opinion. यहां से इंपॉर्टेंट चीजें शुरू होती है, एकदम आराम से सुनना। Auditor's opinion, this section is divided into two parts. Number 1, it shall, अपने पर्पस के लिए अपन लिखते हैं, it shall talk about the introduction, and number 2 we talk about is the opinion. So auditors opinion में अपन लोग दो हिस्से डिवाइड करते हैं उसको। वो कौन से दो हिस्से होंगे? Number 1 is what? The introduction, and number 2 is what? The opinion. अब इंट्रोडक्शन में क्या है देखना, आइडेंटिफाई द एंटिटी, कि हमने इसका ऑडिट किया है करके लिखना पड़ेगा ना कौन सी कंपनी है बॉस, नहीं तो अपन लोग तो ऑफिस में क्या करते, तीन चीजें करते ऑडिट रिपोर्ट बनाने के लिए, control A, control C and then control V, and then we change the date and everything, बराबर। तो अब अगर सबका वैसे है साहब, पता तो चले किसका है ये, तो इसके लिए they write identify the entity, किसका है ये। फिर आपने इसका कॉपी करके इसमें फिर नाम चेंज करते हैं, है ना। This is what our office fun is, है ना। So identify the entity.
After you identify the entity, you have to state that it has been audited. ये एंटिटी है, हाँ हमने इसका ऑडिट किया है। देन थर्ड और फोर्थ क्या कहता है, identify the title of each statement, मतलब balance sheet, profit and loss account, cash flow statement. And then fourth में क्या लिखा हुआ है, also refer to the notes to accounts. And then last point लिखता है स्पेसिफाई द डेट और द पीरियड। डेट होती है बैलेंस शीट के लिए और पीरियड होता है statement of profit and loss के लिए। तो ये सब चीजें लिखनी है, मतलब क्या, हाँ हमने इसका, हमने इसका ऑडिट किया है, ये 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 चीजें देखिए, including notes to accounts for this period और दिस डेट, बराबर के नहीं। आपने ऑफिस में कभी ये पढ़ा होगा statement, I we have audited, लिखा कैसे है, हैव ऑडिटेड, मतलब क्या है ये, state that we have audited. The accompanying CFS of HCC Limited, मतलब आइडेंटिफाई द एंटिटी। ये स्टेटमेंट पैराग्राफ में बन गया ना अब ये, बराबर। आइडेंटिफाई द एंटिटी वाला पॉइंट मिला आपको, state that it has been audited मिला आपको। अब देखो आगे, refer to as the group its associate JV which comprise, which comprise balance sheet. क्या आगे डेट भी लिखा है क्या? So specify the date, statement of profit and loss for the period, बराबर, including cash flow, notes to account, सब कुछ लिखा है। तो that is the introduction they have given. पता तो चले ये किसका है करके। आई बात समझ में आपको? Yes. So we come to the second part of the auditor's opinion. हम लोग अभी कहाँ हैं? टाइटल, फिर हम लोग हैं एड्रेसी, फिर उसके बाद ऑडिटर्स ओपिनियन, उसमें दो हिस्से हैं, first is introduction, second is opinion. Opinion बच्चों यहां पे दो तरीके के हैं। ओपिनियंस यहां पे दो तरीके के हैं, वो कौन से हैं? एक तो है फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क और दूसरा है compliance framework. What is this? Let us try to understand. ये बहुत है ना इंपॉर्टेंट है to understand what is FRF and compliance framework. ध्यान से सुनना। अभी क्या होता है मैं आपको एकदम सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में बताता हूं, बराबर, मतलब नहीं, पहले टेक्निकल लैंग्वेज में बताता हूं, फिर सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में, ठीक है ना। अब यहां पे दोस्तों ऑडिट की भाषा में बोलूं तो यहां पे एक है रिस्पॉन्सिबल पार्टी। कहो रिस्पॉन्सिबल पार्टी जो बनाता है Subject matter. और ये जो सब्जेक्ट मैटर बनता है ना, ये सब्जेक्ट मैटर बनता है based on the applicable criteria. Correct है? Responsible party will prepare subject matter based on the applicable criteria, and this is prepared for the use of the intended users. Okay, but these intended users does not have any confidence on the subject matter prepared by the responsible party. बराबर. Therefore, what happens is this subject matter is given to the practitioner, to the practitioner who evaluates this subject matter based on the applicable criteria. क्या करता है ये प्रैक्टिशनर? इवैल्यूएट करता है based on the applicable criteria, and then he forms an opinion, and this opinion is then given to intended users where their assurance or confidence is increased because the practitioner is saying so. Barabar. So this type of engagement is called as assurance engagements, जिसमें आप intended users का confidence बढ़ाते हो। सर वैल्यू एडिशन हुआ क्या? हाँ हाँ। अब अगर अपन इसको अपने नॉर्मल कंपनीज की बात कर रहे हैं ना, सो रिस्पॉन्सिबल पार्टी मतलब कौन बोलेंगे अपन? Management. We all know management is responsible for preparation of financial statements. Subject matter, financial statements, बराबर कि नहीं? Criteria, schedule 3, that is the financial reporting framework. Practitioner, auditor, intended users तो आपको मालूम है। आई क्या बात समझ में आपको? तो ये सारी कहानी होती है। अब इसमें फिर जो अपन यहां पे पढ़ना चाह रहे हैं वो क्या है? ओपिनियन दो तरीके के हैं ना। फिर जो अभी अपन पढ़ रहे हैं, वेयर वी आर, देखो पढ़ा रहा हूं कहां से, बेस से, करेक्ट है ना? हम्म। सो यहां पे ओपिनियन दो तरीके की, एक तो है फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क और दूसरा क्या है, Compliance framework. आई बात समझ में? That is what we studied over here कि द एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन, वो ओपिनियन कौन सा है? ये रहा अपना ओपिनियन। एक तो है फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क और दूसरा कौन सा है? Compliance framework. Now the question is, what is fair presentation framework? जिसमें अपन लोग बोलते हैं ना financial statement gives true and fair view, बराबर, उसको बोलते हैं true and fair view, that is उसको बोलते हैं compliance framework, sorry fair presentation framework. मतलब क्या, जब अपन अपना ऑडिट करते हैं ये उद्देश्य से कि बाबा books of accounts they are prepared in accordance with the section 128, that is as per law, double entry book keeping system and on accrual basis. नहीं तो याद है ना, if the books of accounts are not maintained on double entry book keeping system और accrual basis, they are deemed not giving true and fair view, ऐसा 128 में लिखा हुआ है, बराबर। Financial statements should give true and fair view, that is they should comply with accounting standards. अगर नहीं कंप्लाई करेंगे तो they are not true and fair view. General rules दिए गए थे, asset should neither be overvalued or undervalued, all the assets should be properly disclosed, the charge if any should be properly disclosed, बराबर, no material liability should be omitted. ये सारी चीजें अगर सही है ना तो अपन क्या कहेंगे, in short the financial statements are free from material misstatement. When the financial statements are free from material misstatement, we say they give what? True and fair view. ऐसा यदि आपको ओपिनियन देना है तो we say that we are working on what? Fair presentation framework. अपना टास्क वो है। But what is compliance framework? ये क्राइटेरिया है शेड्यूल 3, इसके बेसिस पे ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट सब्जेक्ट मैटर बनाया। क्या ये सब्जेक्ट मैटर इस क्राइटेरिया के हिसाब से बना है क्या? हाँ हाँ, तो ये सब्जेक्ट मैटर इस क्राइटेरिया को कंप्लाई करता है। सिर्फ वैसा अगर आपको ओपिनियन देना है तो वो ओपिनियन हो जाता है कौन सा? कंप्लायंस फ्रेमवर्क वाला। गया बॉडी के अंदर जम रहा है ना? हाँ, तो अपने दो तरीके के ओपिनियंस होते हैं, compliance framework and fair presentation framework. इसमें वर्डिंग्स क्या यूज करने का, क्योंकि आप लोग बैठे क्यों हो? हाँ सर हमको समझ में आ गया, टाइटल बना दिया, एड्रेस ही लिख दिया, जो ऑफिस में बैठा उसको एड्रेस कर दिया, अब इंट्रोडक्शन दे दिया, ओपिनियन, बस सर ओपिनियन का वर्डिंग क्या देना है, लिखो कैसे। सो देखो फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क के लिए वर्डिंग्स क्या यूज की गई है। फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क के लिए देखो वर्डिंग्स क्या यूज करी गई है। In our opinion the accompanying financial statement present fairly in all material respects in accordance with the applicable financial reporting framework. Sir क्या है ये, मेरे को कभी पसंद नहीं आया ये, इसके लिए मैं ये और देख के बहुत खुश होता हूं।
मेरे को वो फर्स्ट लाइन कभी पसंद नहीं आई, तो सेकेंड लाइन अपने दिल को छूने वाली है। In our opinion the accompanying financial statements give true and fair view in accordance with the applicable financial reporting framework. कितना सिंपल है ये। इन आर ओपिनियन, अपन वैसे ही बोलते हैं ना, अपने को ओपिनियन क्या देना है, that the financial statement gives true and fair view. ये तो अपन हमेशा बोलते हैं। सो बस अपने को वर्ड्स क्या जोड़ने हैं, in our opinion the accompanying financial statements give true and fair view in accordance with the applicable financial reporting framework. In accordance with applicable financial reporting framework मतलब वो अपना क्राइटेरिया, अपन बोल रहे हैं कि ये subject matter that is accompanying financial statement true and fair view देता है in accordance with our criteria. What is the criteria? Applicable financial reporting framework. ये बेस्ट है ना। एंड यही आप अगर देखोगे, यही आप अगर देखोगे कंप्लायंस फ्रेमवर्क में वर्डिंग्स क्या बोलता है देखना, द अकंपनिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मतलब सब्जेक्ट मैटर। अब कंप्लायंस है मतलब अपने को क्या बोलना है कि क्या ये इसके हिसाब से बना है या नहीं। That is what they are saying, it is prepared in accordance with, in all material respects in accordance with the applicable financial reporting framework, which is what we say this is the criteria. जमा क्या बोलो, यस और नो? यस, परफेक्ट है। सो दोस्तों अपना ओपिनियन दो तरीके का, कौन सा दो तरीके का ओपिनियन अपना? Fair presentation framework, compliance framework. Fair presentation framework अगर ओपिनियन ड्राफ्ट करने के लिए आया तो क्या लिखेंगे? In our opinion the accompanying financial statement give true and fair view in accordance with the applicable financial reporting framework. Compliance framework का ओपिनियन ड्राफ्ट करने के लिए पूछा तो अपन क्या बोलेंगे? The accompanying financial statements are prepared in accordance with the applicable financial reporting framework. जमा? यस। रिमेंबर ये सब अपन ने अच्छा अच्छा बोला है, क्यों? क्योंकि अपन जो बात कर रहे हैं ये कौन सा ओपिनियन की बात कर रहे हैं अपन? ये unmodified opinion, the clean opinion, जिसमें अपने को कोई भी रिजर्वेशन या रिमार्क नहीं है। इसके लिए बोल दिया कि सब कुशल मंगल है, they are true and fair view. हाँ वो उसके हिसाब से बने हैं, ऐसा बोल दिया अपन ने। आई बात समझ में आपको? बोलो यस और नो? यस, परफेक्ट है। अब ओपिनियन दिया ना, ओपिनियन दे डाला ना, बोल दिया ना क्या, it is what unmodified, fair presentation framework और कंप्लायंस। अब किस बेसिस पे बोला रे? ये जो ऊपर तुमने बोला वो किस बेसिस पे बोला? तो नेक्स्ट अपना हेडिंग क्या आएगा? नेक्स्ट हेडिंग क्या आएगा? बेसिस फॉर ओपिनियन। आई बात समझ में? जिसमें पॉइंट्स बहुत सिंपल है।
वो बोलता है we have conducted our audit in accordance with standards on auditing. अभी तो बोला ना कैसा करने का है, 200, 210, पूरा सीरीज अपन ने पढ़ा था ना, इसके लिए पढ़ाया था मैंने ये, ये चीज के लिए। और आपको मालूम भी होगा कि जब अपन ड्यूटीज ऑफ ऑडिटर पढ़ रहे थे, लिंकिंग देखना बहुत जरूरी है बॉस। जब अपन स्टैंड, अ, ड्यूटीज ऑफ ऑडिटर पढ़ रहे थे, एक था duty to inquire in specific matters, duty to sign the audit report, and third was duty to comply with standards on auditing. तो अपना वो रिपोर्ट करना इसमें बेसिस कि हमने पूरा जो ऑडिट है ना, we have conducted in accordance with standards on audit. Next, refer to the section of auditor's report that describes the auditor's responsibility under SA. SA के अंदर आपकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, ये अपन इस ऑडिट रिपोर्ट में लिखते हैं। देखो आपको यहां दिखेगा H वाला पॉइंट दिख रहा है क्या आपको? Auditor's responsibility for the audit of financial statement. तो अपने उस बेसिस ऑफ ओपिनियन में लिखो कि you refer to the section in the auditor's report that describes the auditor's responsibility in accordance with the SA. हमने हमारा ऑडिट SA के मुताबिक किया, SA में हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या थी ये जानना है आपको, तो आप नीचे पढ़ो। बोल रहा हूं मैं मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या है, और सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं कितना बोला है रे, देख देखना ये सबसे बड़ा पार्ट है responsibility. The auditor's report shall, the auditor's report shall further, the auditor's report also shall. मान रहे नहीं हो, कितना है वो, कितना है, देखो देखो, मतलब this is the major part. So बोलता है आपको अगर हमारी रिस्पॉन्स, देखो हमने तो आपको बोल दिया ना कि हमने हमारा ऑडिट ऐसे के मुताबिक किया है, कोई लोग जानने के लिए उत्सुक होंगे, हाँ तुम्हारे तुमने ऐसे कैसे, हमको क्या मालूम ऐसे क्या होता है, सी द जनरल पब्लिक राइट, हमको क्या मालूम ऐसे के क्या होता है, बराबर। सीए बनने के बाद भी आधे बच्चों को मालूम नहीं होता है ऐसे क्या होता है, वो ऐसे ही है वो, है ना। तो यूजर्स को मालूम होना चाहिए कि as an auditor what is your responsibility. So in the second point you write, you describe the responsibility of the auditor and you make sure you make a statement that refer to the auditors in the section in the auditor's report that describes the auditor's responsibility in accordance with SA. आई बात समझ में? फिर थर्ड पॉइंट वो कहता है हम लोग मोहमाया से मुक्त थे, we are independent, our opinion is not subordinate to the whims and wishes of the other person. कोई हम पे जोर जबरदस्ती नहीं करे थे, जो भी कहा है हमने वो हमें जो लगता है हमने वो कहा है। We are independent, our decisions, our opinion is not subordinate to anyone else. आई बात समझ में? बताओ लोगों को कि ऑडिटर इंडिपेंडेंट है, बराबर। So state that we are independent, we complied with the relevant ethical requirements, integrity, objectivity, professional competence and due care, professional judgment, confidentiality.
These are our ethical requirements. हाँ, हमने इसको कंप्लाई किया है बॉस। आई बात समझ में आपका? हम्म। उसके बाद relating to the audit and has fulfilled with the ethical responsibilities in accordance with the code of ethics issued by ICAI. मतलब तुम इंडिपेंडेंट थे, तुमने एथिकल रिक्वायरमेंट्स को भी पूरा किया और इंस्टीट्यूट ने जो तुम्हें प्रोफेशनल एथिक्स दिए थे ना, हाँ हमने उसको भी पालन किया है, हमने कोई गलत काम नहीं किया है। एंड फिर आखिरी में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये कहना है कि हमने जो हमारा ओपिनियन दिया है ना, उसके लिए हमने क्या ऑब्टेन किया है, सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस। क्योंकि जब तक तुम बाकी सब कितना भी लिख लो रे, जब तक तुम ये नहीं कहते ना कि तुम्हारा एविडेंस कुछ प्रूफ के बलबूते पे दिया गया है, तब तक कोई वैल्यू नहीं है उसकी। तो फोर्थ पॉइंट में आपको लिखना बहुत एसेंशियल है that you have given your opinion based on what, obtaining sufficient and appropriate audit evidence. आई बात समझ में? तो ये आपका बेस हो गया कि इस बेसिस पे आपने ओपिनियन दिया है, राइट। कभी-कभी आपको एग्जाम में आएगा कि, uh, draft an opinion, draft an unqualified opinion, unmodified opinion, तो आपको सिर्फ वो ऊपर एफ आर एफ और कंप्लायंस फ्रेमवर्क वाला उतना ही नहीं लिखना, क्योंकि वो ओपिनियन के साथ आपको बेसिस ऑफ ओपिनियन भी देना बहुत ज़रूरी है। And how this will work in the case study form में, केस स्टडी फॉर्म में आपको एक सिचुएशन देंगे and in this situation which, uh, give the best suitable opinion, ऐसा आपको आएगा एग्जाम में question. So you should know कि what type of opinion is to be given, it's clean देना है या फिर मॉडिफाइड देना है वो, या तो आपको, uh, क्वालिफाइड डिस्क्लेमर, एडवर्स और फिर उसके नीचे उसका बेसिस भी देना है, राइट। ओके, फिर ये वाले ई एफ तो पॉइंट्स एकदम सिंपल है। वो क्या कहते हैं, ई एफ वाले पॉइंट्स क्या कहते हैं कि, uh, you have to talk about going concern. Going concern के बारे में बात करें तो एज पर SA 570 रिपोर्ट करना है। की ऑडिट मैटर्स जो नया SA है वो एज पर SA 701 करना है, तो रिस्पेक्टिव वो स्टैंडर्ड्स जब पढ़ेंगे तब आपका वो क्लियर हो ही जाएगा। So responsibility of financial statements, obviously ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, मैनेजमेंट की, जिसमें हम लोग लिखेंगे कि preparing financial statement is their responsibility, internal control लगाना उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, and to assess the entity ability to continue as going concern is their responsibility. तो ये तीन रिस्पॉन्सिबिलिटीज अपन अपने ऑडिट रिपोर्ट में लिखेंगे। कोई दिक्कत है आपको यहाँ तक? नहीं? Okay, any difficulty till here? No. तो एक बार ये सात पॉइंट जरा रिकैप करते हैं। टाइटल, हेडिंग्स बताना बस। Title, एड्रेसी, ओपिनियन। ओपिनियन में कितने हिस्से हैं? दो, इंट्रोडक्शन एंड ओपिनियन। अब वो ओपिनियन में और कितने दो टाइप के हो सकते हैं? दो। वो कौन से हैं? True fair presentation framework, compliance framework. फिर नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट अपना क्या है? Basis for opinion. फिफ्थ वाला क्या है? गोइंग कंसर्न। सिक्स्थ वाला क्या है? की ऑडिट मैटर्स। और सेवेंथ वाला responsibility of management for financial statements. उसमें कौन से पॉइंट्स है? तीन। वो कौन से तीन पॉइंट है? एक तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना, इंटरनल कंट्रोल्स लगाना और गोइंग कंसर्न। सही जा रहे हैं ना एकदम बढ़िया। अब जो मेन पार्ट है और ये खत्म हो गया ना, बस जिंदगी बहुत आसान है SA 700 की सीरीज में। अभी आपको बहुत कुछ होगा, अनईजी फील होगा, चक्कर आएगी, भागने का मन करेगा, जो वर्चुअल में देख रहे हैं बंद करने का मन करेगा। आपको आपकी कसम है कुछ मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नहीं बिकॉज होता है यहाँ, बट ये अगर समझा ना तो आने वाला ऐसे 705 706 ये पढ़ने में बहुत आसानी होती है। Because try to understand this is an unmodified opinion, unmodified report, मतलब ये एक स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर है। और 705 किसके बारे में बात करता है? मॉडिफाइड रिपोर्ट के बारे में। मतलब जब तक आपको स्टैंडर्ड नहीं मालूम, अनमॉडिफाइड नहीं मालूम, तो आप मॉडिफाइड रिपोर्ट कैसे पढ़ोगे ना? मॉडिफाई पढ़ने के लिए भैया मालूम होना चाहिए स्टैंडर्ड क्या है, स्टैंडर्ड रिपोर्ट क्या है, है ना। तो अब ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, जरा एकदम अच्छे से ध्यान से पढ़ना सुनना। पहले तो इसमें तीन सेक्शन है। ऑडिटर शाल, बहुत मजा आता है मेरे को ये। ऑडिटर शाल फर्दर, फिर आगे बोलता है ऑडिटर ऑल्सो शाल। मतलब ये तीन हिस्से हैं। कितना ज्ञान है बॉस, कितना रिपोर्ट करना है एक इंसान ने, कोई टेंशन नहीं है। मेरे को तो है ना एक चीज आपके साथ शेयर करनी है। Always remember when you are studying for any subject, जब कभी कंटेंट ज्यादा ज्यादा होता है ना, बच्चों को बहुत डर लगता है, अरे मेरे से होएगा क्या, ऐसा वैसा। और छोटा रहता है ना, अरे इतना सही है। बट रिमेंबर, जब ज्यादा कंटेंट देते हैं ना किसी एक चीज के बारे में, मतलब वो बहुत सिंपल है, क्योंकि उन्होंने बहुत घुमा घुमा के सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में लिखा हुआ है उसको। छोटा सा है ना, दैट इज द ट्रबल। क्योंकि दो चार लाइन में बोल के खत्म कर दिया ना, उसका आगे पीछे कोई भी नहीं है, लिंक रेफरेंसेस कहां से लाए, that is the trouble. So always remember, एक ये माइंडसेट आपका चेंज करने का, जब लंबा है ना उसी उसको पढ़ते जाना पढ़ते जाना बराबर, and you will be finding at the end, अरे यार ये बहुत ईजी है सही में, है ना। ये मैं यहाँ पे प्रूव करके दिखाऊंगा, एकदम आराम से सुनना। ऑडिटर्स रिपोर्ट शाल, <coughs> State that the objectives of the auditor, objectives of the auditor are obtain reasonable assurance that the financial statements are free from material misstatement and issue the report. सही है ना? अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी SA के हिसाब से क्या है? Obtain reasonable assurance that financial statements are free from material misstatement and issue report. अब फ्री फ्रॉम मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स की बात करते हैं। सो पहले अब आपको लेना है रीजनेबल अश्योरेंस। सो वो कहता है reasonable assurance is a high level of assurance but not a guarantee that we will always detect a material misstatement when exist. Try to understand. There are three types of assurances. Audit की भाषा में अगर बोलूं तो absolute assurance, reasonable assurance, limited assurance. आई बात समझ में? एब्सोल्यूट अश्योरेंस मतलब शत प्रतिशत, hundred percent, which is not possible, बराबर? So it is saying that absolute, that is guarantee तो नहीं दे सकते, बट उसके नीचे का जो रीजनेबल है, which is also a high level of assurance, बराबर, वो दे सकते हैं। बट हाँ, भले ही हम लोग रीजनेबल अश्योरेंस आपको दे रहे हैं, आप ये मत समझ जाना कि अगर कोई मटेरियल मिसस्टेटमेंट मौजूद होगी तो गारंटी है, दावा है कि हम लोग वो डिटेक्ट कर लेंगे हमेशा। प्लीज सॉरी, नहीं हो पाएगा। आई बात समझ में? See, we are performing our duties with proper diligence, with proper skill and care. But अगर कोई मटेरियल मिसस्टेटमेंट होएगा, हो सकता है, हम लोग गारंटी नहीं दे सकते कि it will be detected only. ये समझ लो, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बता रहे हैं, बयां कर रहे हैं। समझ में आया? नंबर टू, बताओ उनको मिसस्टेटमेंट किसके वजह से आ सकती है। Misstatement can arise because of fraud और एरर। एंड फिर बताओ कि ये मटेरियल कब होगा, when individually or when aggregated with other misstatements could reasonably influence the economic decisions of the users of finance users taken on the basis of financial statement as a whole. Sir नहीं पल्ले पड़ा रहे, ध्यान से सुनना। अपने को मिसस्टेटमेंट्स कैसे चाहिए बच्चों? मटेरियल और immaterial? Material. What is materiality? Materiality is something that influences the economic decisions of the users. Correct है? आई बात समझ में? सो ये डेफिनेशन हो गया मटेरियलिटी।
बट ये मटेरियलिटी कैसे हो सकती है? एक गलती अपने आप में बड़ी गलती हो सकती है या छोटी-छोटी गलतियां मिलके एक बड़ी गलती हो सकती है। That is what you define materiality. Individually और in aggregate influences the economic decision. That misstatement is called as what? Material misstatement. आई बात समझ में आपको? एंड लास्ट में you provide the definition और description of materiality as per any financial reporting framework अगर उसमें दिया हुआ होगा तो। अब सर ये पढ़ लिया, हल्का हल्का समझ में आ गया, बट आप तो बोल रहे थे बहुत इजी है पूरा याद करने के लिए ऐसा वैसा। तो अगर आप देखोगे ना, इसके अंदर एक थीम दी गई है, वो थीम है about RMM, risk of material misstatement. अगर आप फोकस करोगे ना इन तीनों पॉइंट्स में, सिर्फ रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट या रिस्क भी छोड़ो, सिर्फ किसके बारे में बात करिए, मटेरियल मिसस्टेटमेंट की बात करिए। देखो ना शुरुआत से, अब, अब देखना सिर्फ मटेरियल मिसस्टेटमेंट। पहला क्या बोला, ऑब्टेन अश्योरेंस की whether it is free from material misstatement and then give your opinion, बराबर। फिर सेकंड पॉइंट क्या बोला कि भैया हम लोग रीजनेबल अश्योरेंस दे रहे हैं बट गारंटी नहीं दे रहे कि मटेरियल मिसस्टेटमेंट हर बार डिटेक्ट होगी करके। और तीसरा क्या बोलता है, मिसस्टेटमेंट एरर या फ्रॉड की वजह से आ सकती है, बट वो मटेरियल क्या है, मटेरियल का डेफिनेशन दिया है। दिख रहा है आपको पूरे तीनों पॉइंट्स में वो कॉमन चीज उन्होंने क्या निकाली अपन ने कॉमन उसमें से, they are only talking about material misstatement. कितना आसान था, you pick the common part from it. आई बात समझ में? Throughout the three points they are talking about material misstatement. तो क्या पहले मटेरियल मिसस्टेटमेंट के बारे में क्या लेना है अपने को, reasonable assurance that they should be free from material misstatement, then give your opinion. फिर बताओ उनको क्या कि रीजनेबल अश्योरेंस दे रहे भैया तो गारंटी नहीं है कि हर मटेरियल मिसस्टेटमेंट डिटेक्ट हो सकती है। नंबर थ्री, मिसस्टेटमेंट एरर या फ्रॉड की वजह से आ सकती है, फिर उसमें डिफाइन करो मटेरियलिटी मतलब क्या है। इंडिविजुअली और aggregate, it can influence the economic decisions of the user taken on the basis of financial statement as a whole. Over. इतना सा पार्ट इजी है क्या एकदम? हम्म। अब शल फर्दर, अब फर्स्ट मटेरियल मिसस्टेटमेंट का समझाना है ना। अब यहां पे अब जैसे आपको मैं कॉमन पार्ट बता रहा हूं, तो अब मैं पहले ही यहां पे सेकंड पार्ट का मैं आपको कॉमन पार्ट बताता हूं, प्रोसेस ऑफ ऑडिट। ये पूरा शल फर्दर में इतना जो ज्ञान दिए है ना, जो मैंने अभी आपको ये ऐसे शुरू करने के पहले जितना भी ज्ञान दिया ना, वैसे ही कुछ ऐसे मोटा मोटी उन्होंने यहां पे बता दिया है कि how your audit is to be processed. देखना है आपको, इसका थीम है ये, ये दिस इज द थीम, ठीक है ना, ये, ये थीम है, ये प्रोसेस ऑफ ऑडिट। देखो State that as a part of the audit. मेरा प्रोसेस बता रहा हूं मैं, एकदम आराम से पढ़ना, आप भी एकदम अच्छे से मुंडी नीचे करके आराम से पढ़ना। हाँ, अगर स्क्रीन पे देख रहे हो तो स्क्रीन पे पढ़ना। State that as a part of audit in accordance with the SA, the auditor exercises professional judgment and maintains professional skepticism throughout the audit. तो आपको फर्स्ट प्रोसेस क्या है? Professional judgment, professional skepticism maintain करने का। हम्म। फिर describe the audit by stating that we have identified and assessed the risk of material misstatement 315, बराबर, whether due to error or fraud. फिर उसके बाद we design and perform the audit procedures responsive to those risk 330, बराबर। To obtain audit evidence that is sufficient and appropriate 500. ये पूरा स्टेप बाय स्टेप है। पहले रिस्क को आइडेंटिफाई करो, फिर आपका ऑडिट प्रोसीजर बनाओ, फिर sufficient and appropriate audit evidence low. To provide a basis for auditors opinion. अपन ने अभी बेसिस फॉर ओपिनियन में फोर्थ पैराग्राफ लिखा, फोर्थ पॉइंट लिखा था, we have obtained sufficient and appropriate audit evidence for the purpose of expressing an opinion. Hmm. फिर उसके बाद वो बोलता है क्या 240 के बारे में, the risk of not detecting a material misstatement from a fraud is higher as compared to the error, and where management is involved the risk is much higher as compared to employee. याद है क्या अभी अपन ने सब बोला था ये सब चीजें। The risk of not detecting material misstatement fraud, fraud is higher than the one resulting from error, as a fraud may involve collusion, forgery, intentional omission, etc. Then ये सब करने के लिए आपको क्या लेना होगा? Understanding of internal control relevant to the audit, बराबर कि नहीं, in order to design audit procedures, बराबर। अब जरा यहां पे ना एकदम अच्छे से पढ़ना, थोड़ा एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। We understand the internal controls. Why do we understand internal controls? So that we can design our audit procedures that are appropriate to the circumstances. Obviously, that means it is not for the purpose of expressing an opinion on the effectiveness of the entity's internal control. Step by step जाना। अपन लोग internal control को क्यों स्टडी कर रहे हैं? So that अपन अपनी ऑडिट प्रोसीजर्स डिसाइड कर सके, अपना नेचर, टाइमिंग एंड एक्सटेंट अपन डिसाइड कर सके। तो हम लोग इसके लिए भैया इंटरनल कंट्रोल को स्टडी कर रहे हैं। कृपया करके आप ये मत समझ जाना कि हम लोग इंटरनल कंट्रोल इसके लिए स्टडी कर रहे हैं to identify the effectiveness of entities internal control, और वो चीज पे अपन एंटिटी को रिपोर्ट करेंगे। अपना वो गोल तो है ही नहीं, बराबर के नहीं। बट अब यदि आपको where the auditor also has the responsibility, यदि, यदि when the auditor also has the responsibility to express an opinion on effectiveness of internal control in conjunction with the audit opinion, तो वो क्या कहता है? तो वो कहता है shall omit the phrase. वो वाली जो फ्रेज लिखी थी ना अपन ने, but for the purpose of, uh, but not for the purpose of expressing an opinion, वो वाली फ्रेज अपन क्या कर देंगे? ओमिट कर देंगे। मतलब आपको कुछ बात समझ में आई क्या यहाँ पे? दो बातें हैं। एक तो अपन ओपिनियन दे रहे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे, और एक है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे भी और इंटरनल कंट्रोल्स पे भी, दोनों पे ओपिनियन दे रहे हैं। अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे ही ओपिनियन दे रहे हैं तो अपन लिखेंगे कि हम लोग इंटरनल कंट्रोल को इसीलिए अंडरस्टैंड कर रहे हैं ताकि we are designing our audit procedure, but not for the purpose of expressing an opinion on the effectiveness of the entity's internal control. But अगर हम लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे भी और इंटरनल कंट्रोल्स पे भी अगर अपन ओपिनियन दे रहे हैं तो अपन वो फ्रेज जो सेकंड पार्ट वाली थी उसको ओमिट कर देंगे। आई बात समझ में? आपको समझ में आ रहा है? This is a process of audit. Risk, पहले आप क्या कर रहे हो, फर्स्ट व्हाट यू आर डूइंग, बोलो ना, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को आपने फाइंड आउट किया, उसके हिसाब से आपने ऑडिट प्रोसीजर डिजाइन करी, फिर ऑडिट एविडेंस ऑब्टेन किया, आपका ओपिनियन दिया, फिर रिस्क कम है या ज्यादा है उसके बारे में बोला, उसके लिए आपको इंटरनल कंट्रोल को समझना था, उसके बारे में बात हुई, बराबर। फिर आगे देन अपने को चेक करना है, अपने को ओवरऑल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे ओपिनियन देना है, तो आपने कौन सी अकाउंटिंग पॉलिसीज इस्तेमाल करी, आपने कौन से accounting estimates, that is what we talk about is 510 आप चेक करेंगे, आप 540 आप चेक करेंगे अकाउंटिंग एस्टिमेट्स। फिर उसके बाद to conclude the appropriate use of management's going concern 570 के बारे में बात करेंगे। दिख रहा है कि आपको सब एविडेंस एविडेंस वाले बात कर रहे हैं यहाँ पे। फिर उसके बाद when financial statements are prepared in accordance with fair presentation framework, evaluate overall, मतलब अगर एफआरएफ के बेसिस पे है तो आपको ओवरऑल प्रेजेंटेशन, स्ट्रक्चर, डिस्क्लोजर बराबर से है या नहीं चेक करना है। एंड लास्ट में अगर आप किसी और का काम यूज कर रहे हो तो आपको वो भी चेक करना पड़ेगा। हो गया, this is the process of audit. And अब आपको लास्ट में यहाँ पे कॉमन देखो, मैं आपको हाईलाइट करके देता हूँ, बहुत मजा आएगा आपको। हो गया, क्या कॉमन दिखा आपको? टीसीडब्ल्यूजी। मतलब अपने को यहाँ पे इन तीन लास्ट वाला जो सेक्शन है उसमें अपने को क्या करना है, we have to communicate to the TCWG. So अपने को क्या कम्युनिकेट करना है, अब वो वाली बात करते हैं, अपना scope, timing of the audit and significant audit findings, बराबर के नहीं। ऐसे नंबर कौन सा, 260, communication with those charged with governance, और 265 बात करता है communication of weaknesses with those charged with governance, weaknesses in internal control, those charged with governance और अदर रिस्पॉन्सिबल पार्टीज। सो इनको अपन ने scope, timing and significant audit findings including deficiencies in internal control बताना है, बराबर। फिर आपको बताना है कि क्या आपने रिलेवेंट एथिकल रिक्वायरमेंट्स को कंप्लाई किया क्या about your independence and key audit matters as per SA 701। तो बस आपको ये तीन बातें रिपोर्ट करनी है, हो गया।
आई बात समझ में आपको? That's it, the main part of SA is over. अब लोकेशन, मतलब ये जो इतना ज्ञान जो आपने एट वाले पॉइंट में लिखा था ना, शाल, शाल ऑल्सो, फर्दर, बराबर ना, ये आप कहाँ लोकेट करना चाहोगे, ये डिस्क्रिप्शन आपको कहाँ दिखाना है, तो आप ये आपके ऑडिट रिपोर्ट के मेन बॉडी में दिखा दो, या तो आप इसको अपेंडिक्स के माध्यम से एंड में जोड़ लो, या तो आप इसको कोई वेबसाइट पे डाल दो और फिर उसका लिंक यहाँ पे दे देना ऑडिट रिपोर्ट में, तो लोग वहां पे जाके पढ़ लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा लिखना है ना तुमको, तो ऑडिट रिपोर्ट अननेसेसरी इतनी नंबर ऑफ पेजेस की बनेगी, तो इसके लिए आप वो लिंक दे दो। आई बात समझ में? फिर other responsibility, other reporting responsibilities, जैसे इसमें क्या आएगा, आपको याद है कारों के ऊपर अपने को पॉइंट्स रिपोर्ट करने हैं, ऑडिट रिपोर्ट में डालना है, बट कारों के लिए कहीं जगह है क्या? अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अभी जो अपन ने जो ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली ना, वो ऑडिटर की responsibility in accordance with SA डाला ना। हेलो, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो अभी अपन ने तीन पैराग्राफ्स पढ़े वो एज पर SA थे ना पूरे पूरे। अपने ऊपर कोई कानून भी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लगा सकता है ना, जैसे कंपनीज एक्ट ने अपने को बोला कारों के ऊपर 16 पॉइंट के ऊपर रिपोर्ट करो अगर आपको एप्लीकेबल होगा तो। कंपनीज एक्ट ने आपको बोला advances, book entry, company other than banking और इन्वेस्टमेंट कंपनी या डिपॉजिट्स, पर्सनल एक्सपेंसेस, वो हुआ ही नहीं हुआ, उसके ऊपर भी रिपोर्ट करो। या तो आपको याद है आपको वो भी रिपोर्ट करना था, duty to report 143 subsection 3, whether you have obtained all the information and explanation which is the best of your knowledge and belief were necessary to conduct the audit. Number 2, आपको रिपोर्ट करना है about what, whether report from the branches have been received, whether proper books of accounts as required by law has been maintained, whether they agree with the financial statements, whether they comply with the accounting standards. याद आ रहा है क्या आपको? भैया ये सब रिपोर्ट कहाँ करूं? ये तो स्टैंडर्ड की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ये तो कानून की रिक्वायरमेंट है। सो स्टैंडर्ड मतलब 700 में इसकी जगह कहाँ है? तो जगह ये है, other reporting responsibilities. You can see this कि ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दिख रहा है क्या? ये पूरा स्टैंडर्ड के बेसिस पे our responsibility to express an opinion based on their audit, जो अभी अपन ने पढ़ा ना पूरा पूरा तीन सेक्शंस, वो ये। फिर बेसिस ऑफ ओपिनियन वो पढ़ा अपन ने। फिर यहाँ पे ईओएम वगैरह है ये, हम्म, हम्म, हम्म। हाँ ये अदर मैटर्स, ये नहीं, ये भी 706 का है ये। हाँ ये दिख रहा है क्या हेडिंग आपको, रिपोर्ट ऑन अदर लीगल और रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट जो अभी अपन पढ़ रहे हैं। सो देखो बच्चों, अपन ने यही पढ़ा था 143(3 में, we have sought all the information, in our opinion proper books of accounts have been maintained, possible effects of the matters, ये बोला उन्होंने, ये सब अपन ने यही दिया है ना। और ये देखो ये कारों के ऊपर इधर उन्होंने रिपोर्ट नहीं किया है, क्यों? क्योंकि ये कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की ऑडिट रिपोर्ट है और अपन ने पढ़ा था CARO is not applicable to consolidated financial statements. देखो यहाँ इन्होंने लिखा भी होगा कहीं तो भी, देखो ये सब पूरा disclosure requirement, specified bank notes दिख रहा है क्या आपको ये? ठीक है। सो ये हो गया अदर रिस्पॉन्सिबिलिटी। फिर ऑडिटर ही साइन करेगा, उसके बाद प्लेस और डेट, जिस दिन साइन करेगा और जहां पे साइन कर रहा है वो ओवर। क्या आपको समझ में आया ऐसे 700? यस, ओके। तो गाइस हम लोग पहले अभी शुरू करते हैं अबाउट SA नंबर 705। आपको मालूम है 705 का नाम क्या है? आता है बुक में, और आप मेरे साथ एक बार उस SA 705 का नाम पढ़ेंगे। क्या लिखा हुआ है SA 705? Modifications to the opinion in the independent auditors report. वापस एक बार ध्यान से पढ़ना, क्योंकि ये हेडिंग इस स्टैंडर्ड का आपको उसके अंदर क्या-क्या चीजें लिखी हुई है ना, ये आपको समझाने में बहुत मदद करेगा। SA 705 किसके बारे में बात करता है? Modifications to the opinion formed in the independent auditors report. अब आपको मालूम होगा दोस्तों, जब हम लोग बात कर रहे थे ना कल इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट की, ऐसा टाइटल दिया था अपन ने कहीं, the title should indicate that it is an independent auditors report, याद आ रहा है? तो वो रिपोर्ट जो थी वो कौन सी थी? SA 700 के अंदर वाली रिपोर्ट। और अब मैं आपको अगर SA 700 के अंदर लेके जाऊं और उसके अंदर जो अपन ने ओपिनियन दिया था एज एन ऑडिटर, देखिए अपन ने उसको ऑलरेडी क्लाउड में डाल के रखा था कल, वो कैसा था opinion? Expression of unmodified opinion. और अनमोडिफाइड ओपिनियन में अपन ने क्या बोला था? हाँ, they give true and fair view, हाँ they are prepared in accordance with applicable financial reporting framework. मतलब यहां पे आप देख सकते हो कि ऑडिटर को कोई भी किसी भी प्रकार का रिजर्वेशन, रिमार्क या कमेंट उसको करना नहीं है। He is technically saying that it is clean report, I don't have any regrets, सब कुछ बराबर है करके, बराबर। बट हर बार, हर घड़ी, हर समय क्या ऐसा क्लीन होना जरूरी है क्या? नहीं, बराबर के नहीं? तो अब इस अनमोडिफाइड ओपिनियन को अगर आपको मॉडिफाई करना होगा, अगर इस अनमोडिफाइड ओपिनियन को आपको चेंज करना होगा, तो अब आप वो कैसे करेंगे? तो वो कैसे करेंगे ये जानने समझने के लिए दोस्तों हम लोग कौन सा ऐसे पढ़ेंगे अभी? SA नंबर 705। आई बात समझ में आपको? यस। ये पूरा एंटायर स्टैंडर्ड जो है ना, तो मैंने आपके लिए ये पूरा एंटायर स्टैंडर्ड यहां पे इन तीन, एकदम छोटा सा चार्ट, ये तीन तरीके के ओपिनियन इसके अंदर मैंने डाल दिया ही है, बराबर। So life will be very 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 simple. जब आप लोग ये घर पे पढ़ेंगे, या अगर मैं चाहूँ कि आ, सर हमारे साथ एक, एक सेकेंड थर्टी सेकेंड्स में आप पढ़ के खत्म कर लो सर इसे, तो भी आपको समझ में आ जाएगा कि इट्स वेरी वेरी ईजी करके, ठीक है। So let us now start with SA number 705।
अब दोस्तों जितना भी स्क्रीन पे है, जो भी है, ये आपने कल लिख लिया है, तो आपको एकदम अच्छे से उसको देखना है, सुनना है, समझना है। If you have any queries make sure you ask. ध्यान रखना, एग्जाम में ये 100% ऑफ द टाइम पूछा जाता है। सर 100%? हाँ सर, आज तक तो हमको कोई ऐसा टिपिकल क्वेश्चन दिखा नहीं। देखिए दोस्तों, वो डायरेक्ट क्वेश्चंस कभी नहीं आएंगे इसके ऊपर। इसके ऊपर आते हैं, वो आते हैं इनडायरेक्ट क्वेश्चंस। सर मतलब क्या? देखिए आपके क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं as an auditor in the following situation what will you do. और बहुत सी बार हम लोग ये चेक करेंगे, ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे, बहुत कुछ चीजें हम लोग लिख के आ भी जाते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। But as an auditor ultimately अपनी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? बचपन में पढ़ते थे अपन कि अपनी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है to express an opinion. And आप बहुत बार अगर आपने प्रैक्टिस में पढ़े होंगे, आरटीपीज देखे होंगे, सजेस्टेड्स देखे होंगे, तो एग्जाम में वहां पे वो सजेस्टेड आंसर्स में नीचे एक लाइन हमेशा लिखी हुई होती है, in this case auditor should consider qualifying his opinion, in this case auditor should give an adverse opinion और consider giving a disclaimer of opinion. Correct है ना? तो ये आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम में जो ये केस स्टडी दिया गया है, इस केस स्टडी के अंदर बेसिकली अपने को कौन सा ओपिनियन देना है। आई बात समझ में आपको? ओके। सो अब दोस्तों अपन पहले चार्ट पढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे आपको दिखेगा। मॉडिफाइड ओपिनियन के अंदर तीन तरीके के ओपिनियंस दिए गए हैं। वो तीन ओपिनियंस कौन से कौन से हैं? Number one is what? Qualified, बराबर। Number two is what? Disclaimer, and number three is what? Adverse. ये तीन ओपिनियंस है। कहा जाता है these three opinions are nothing but the weapons in the auditor's armoury. ये उसके पास तीन हथियार है। ऐसा ऐसा हुआ तो ये ओपिनियन, वैसा वैसा हुआ तो वो ओपिनियन। ये उसके हथियार है, उसके वेपन्स है। And now we as an auditors, we are the future auditors, आप लोग चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हो। सो हमें कौन सा हथियार कौन सी सिचुएशन में इस्तेमाल करना है ये जानने के लिए आज हम लोग मिले हैं, बराबर ना? So let us today understand कि what are these three opinions and when are we supposed to utilize these three opinions and how do we present this in our independent auditors report in the form of modified opinion. ठीक है? सो अब अगर आप देखोगे गौर से, क्वालिफाइड ओपिनियन के नीचे आपको दिखेगा limitation of scope, disagreement with management, बराबर ना? दिख रहा है ना आपको? क्वालिफाइड के नीचे आपको दिख रहा है limitation of scope, disagreement with management, और उसके नीचे लिखा हुआ है मटेरियल टिक है और परवेजिव को क्रॉस है। अभी मैं पढ़ रहा हूं बस, अभी तक आपको कुछ अर्थ नहीं समझा है उसके। मटेरियल टिक, परवेजिव क्रॉस। फिर उसके बाद DISCLAIMER में जब आगे बढ़ता हूं मैं, तो DISCLAIMER में मुझे क्या दिखता है कि DISCLAIMER में there is limitation of scope, material को भी टिक और परवेजिव को भी टिक। एडवर्स में मुझे दिखता है डिसएग्रीमेंट विथ मैनेजमेंट, मटेरियल को भी टिक और परवेजिव को भी टिक। सर चार्ट पढ़ लिया, बहुत अच्छा लगा, बट अब मतलब समझाइएगा। अब एक एक करके पहली चीज हम लोग बात करेंगे मटेरियल और परवेजिव की, क्योंकि वो तीनों इसमें दिख रही है अपने को। फिर एक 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 करके अपन चर्चा करेंगे। अब मटेरियल मतलब क्या होता है? We all know as per SA number 320, the concept of materiality is defined. It is defined as the thing that can change the economic decisions of the users taken on the basis of financial statements as a whole is called as what? Materiality. क्या बोलते हैं मटेरियलिटी? ऐसी इंफॉर्मेशन जो आपके डिसीजन को बदलने की ताकत रखता है ना, उस चीज को हम लोग बोलते हैं मटेरियलिटी। दोस्तों एक बात फोकस करने वाली है, एक बात नोट करने वाली है। आप देखो तो आपको चाहे वो क्वालिफाइड हो, चाहे वो डिस्क्लेमर हो, चाहे वो एडवर्स हो, तीनों में आपको दिखता होगा कि मटेरियलिटी को टिक है, बराबर के नहीं। Reason is very simple, our audit is based on materiality. We want to report only those things which are material. Immaterial चीजें को अपने को रिपोर्ट करने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। रीजन क्या है सर, क्यों हम लोग मटेरियलिटी पे फोकस करते हैं? बच्चों ट्राई टू अंडरस्टैंड, मटेरियलिटी पे फोकस हम लोग इसलिए करते हैं क्योंकि हम लोग जो अपना ओपिनियन देते हैं ना, वो ओपिनियन ट्रू एंड करेक्ट है या ट्रू एंड फेयर है। ट्रू एंड फेयर, फेयर का मतलब क्या है? जो इंपॉर्टेंट चीजें, जो लोगों के डिसीजंस को अफेक्ट करने वाली जो चीजें हैं, अगर वो गलतियों से मुक्त है, मैंने क्या वर्ड यूज किया, अगर वो गलतियों से मुक्त है, इसका मतलब अपन इंग्लिश में यूजुअली बोलते हैं it should be free from material misstatements, बराबर के नहीं। इसीलिए अगर हम लोग को दिखता है कि अगर कोई मटेरियल चीज अगर वो फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट्स है तो it is true and fair, but अगर मटेरियल चीज अगर गलत है तो it is not true and fair. So coming to the point, materiality के बेसिस पे ऑडिटर अपना पूरा पूरा काम करेगा। जो चीज मटेरियल नहीं है उसके ऊपर वो कोई भी चर्चा नहीं करेगा। So remember, the thing which is not material, auditor will not consider that in the giving an opinion. आई बात समझ में आपको? यस। अब मटेरियलिटी मतलब क्या समझा आपको? जो इंसान के डिसीजन को अफेक्ट करता होगा। Now what is pervasiveness? Remember वो वर्ड क्या है? Pervasive, it is not persuasive. क्योंकि एविडेंसेस के दो टाइप होते हैं, एक होता है परसुएसिव एविडेंस और दूसरा होता है कंक्लूसिव एविडेंस, बराबर के नहीं? सो दोस्तों परसुएसिव और परवेजिव में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सर परवेजिव का मतलब क्या है? बच्चों परवेजिव मतलब anything that has a capacity to affect your financial statements. आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो चीजें अफेक्ट करने की क्षमता रखती है उन चीजों को अपन कहते हैं परवेजिव। अब अगर आप फोकस करोगे तो आपको दिखेगा मटेरियलिटी मतलब मेरा डिसीजन अफेक्ट करता है एज अ यूजर, परवेसिव मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अफेक्ट करता है। Material users decision, pervasive affects financial statements. तो दो अलग चीजें अफेक्ट हो रही है, बराबर। एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को जो चीजें अफेक्ट करती है उसे कहते हैं अपन परवेसिव, जो मेरा डिसीजन अफेक्ट करता है उसे अपन कहते हैं मटेरियल। आई बात समझ में? अब अपना एक चीज तो बहुत इंपॉर्टेंट है, अपन पूरा का पूरा रिपोर्टिंग करते हैं यूजर्स के लिए। इसके लिए यूजर्स के डिसीजन अफेक्ट होते हैं या नहीं होते हैं, we have to consider this throughout. Therefore we consider materiality in all the things. But अब वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अफेक्ट करता है या नहीं करता है उसके अनुसार अपना ओपिनियन बदल जाता है। आई बात समझ में आपको? यस। सो अब एक एक चीज पे डिस्कशन करेंगे। क्वालिफाइड एंड DISCLAIMER में आपको दोनों में कॉमन चीज दिखेगी, लिमिटेशन ऑफ स्कोप। दिखता है क्या आपको? What is limitation of scope? Let us try to understand. Limitation of scope मतलब ऑडिटर के ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे, उसके ऊपर कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स लगाए गए थे, बराबर। That is to say he was unable to perform his work and because of that he is not able to obtain audit evidence. आई बात समझ में आपको? लिमिटेशन, उसको रोका गया उसका काम करने से, इसलिए वो एविडेंस को प्राप्त नहीं कर पाया। That is what we call it as limitation of scope. अब दोस्तों ध्यान से सुनना, लिमिटेशन ऑफ स्कोप ये हमको क्वालिफाइड में भी दिखता और DISCLAIMER में भी दिखता। तो sir what is the distinguishing criteria कि सर मेरे ऊपर लिमिटेशन ऑफ स्कोप लगा है तो मैंने क्वालिफाइड देना या DISCLAIMER देना, बराबर ना? So the distinguishing criteria is materiality and pervasiveness. अगर वो चीज मटेरियल है बट परवेसिव नहीं है, यू क्वालिफाई। अगर वो मटेरियल है और परवेसिव भी है तो we disclaim our opinion. Sir this will be very easy for us if you give an example. Sir जरा एग्जाम्पल मिल जाना चाहिए, ट्राई टू अंडरस्टैंड। दोस्तों जब मैं ऑडिट करने जाता हूं, I want to check what is the internal controls in connection with the audit so that I can do what? I can design my audit procedures. बराबर। तो मुझे क्या इंटरनल कंट्रोल से रिलेटेड ऑडिट एविडेंस ऑब्टेन करना है क्या? The answer is yes. अब क्या हुआ ना, सेल्स या परचेस या कोई भी एरिया से रिलेटेड मैं मैनेजमेंट को पूछने गया कि साहब मुझे इंटरनल कंट्रोल्स चेक करने हैं, तो मुझे इन इन लोगों से मिलना है, आपकी ये ये सिस्टम एक्सेस करनी है, मुझे ऐसा काम करना है, वैसा काम करना है। बट स्ट्रेट वे मैनेजमेंट ने मुझे बोल दिया आप ये चीजें नहीं कर सकते। मैंने कहा अरे ऐसे कैसे नहीं कर सकते? I want to check internal control so that I can design my audit procedures and I can decide my nature, timing and extent of my audit procedures. Management कहते हैं, no, we are not giving you access. Do you think that it is a limitation on the scope of the auditor? Yes. Do you think that he is unable to obtain audit evidence in respect of internal controls in respect of sales? Yes or no? Yes. So we very well now know कि auditor has not obtained or he is unable to obtain audit evidence. अब सेल्स या परचेस के इंटरनल कंट्रोल्स, दोस्तों आपको क्या लगता है मटेरियल है क्या वो? दोस्तों सेल्स पे लगे हुए इंटरनल कंट्रोल्स, परचेसेस पे लगे हुए इंटरनल कंट्रोल्स, आपके नजर में आपको लगता है क्या कि इसके वजह से एक यूजर के डिसीजंस अफेक्ट हो सकते हैं साहब? आपको बोलना होगा आज। आपको लगता है, अगर आपको लगता है कि यार सर ये ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल्स बराबर नहीं है, तो क्या आप उसमें इन्वेस्ट करना या नहीं करना आपका डिसीजन कतराएँगे? एक क्रेडिटर इसको क्रेडिट दे या नहीं दे, आपके डिसीजंस क्या डगमगाएँगे? बोलो यस और नो। यस। जब आपको पता चलता है कि यार ये ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल एकदम वही आते हैं, क्या आप बिना कुछ सोचे समझे उसको बिना पैसे लिए गुड्स एडवांस करोगे क्या? मतलब एक क्रेडिटर के डिसीजन चेंज हुए या नहीं हुए? बोलो हुए या नहीं हुए? हुए। Very good. So can we conclude that, sir, internal controls in the organization in respect of sales is material? Can we conclude? Can we conclude that it is material? Yes. So अब materiality को टिक हो गया, limitation था, materiality को टिक हो गया. Now the question is whether it is pervasive, whether it is going to affect the financial statements. क्या लगता है आपको कि क्या यहाँ पे ऑडिटर ने इंटरनल कंट्रोल्स चेक ना करने के वजह से आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट होंगे क्या? बोलते क्यों नहीं? क्या आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट होंगे? ऐसे हाँ हाँ मत करो, थोड़ा दिमाग लगाओ। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मेरे हिसाब से अफेक्ट नहीं होंगे, क्योंकि सर अगर इंटरनल कंट्रोल्स खराब है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो अफेक्ट होने थे वो ऑलरेडी हो चुके होंगे। मेरे ना चेक करने के वजह से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट नहीं होंगे। सर समझा नहीं? अरे दोस्तों, अगर इंटरनल कंट्रोल्स बेकार है तो जो भी गलतियाँ आनी थी, that is to say sales which are not made recorded as sales, goods sent on approval basis recorded as sales, बराबर के नहीं? फिर उसके बाद, अ, क्या बोलते हैं उसको, goods not yet received, बराबर के नहीं, is excluded from the closing stock even though the entire purchase has been made, बराबर। प्रॉपर कंट्रोल नहीं है वहाँ। अब दोस्तों कंट्रोल नहीं है वहाँ, इसके लिए क्या आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑलरेडी अफेक्ट हो चुके हैं क्या?
जरा सोचो, क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑलरेडी अफेक्ट हो चुके हैं क्या? क्या मैंने चेक नहीं किए इसके वजह से अफेक्ट हुए? जरा एकदम ठंडे दिमाग से सोचना, मैं जो बोल रहा हूं ना एकदम शांति से। ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल्स वीक है, उसके वजह से जो जो एरर्स आने थे ना वो ऑलरेडी आएंगे। फिर उसके बाद मैं आता हूं, मैं बोलता हूं मुझे इंटरनल कंट्रोल्स चेक करने हैं, वो बोलते हैं नहीं कर सकते। I have to think about the pervasiveness. मैंने चेक नहीं किए इसके वजह से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट हुए या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑलरेडी अफेक्टेड थे? ऑलरेडी अफेक्टेड थे ना। So putting a limitation on me, आई बात समझ में? Putting a limitation on me in respect to internal controls, does it affect your financial statements? No, because sir it is already affected. No doubt, बाद में वो अफेक्टेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को तो चेक कर रहा हूं ना। अब बात समझ रहे क्या? मैं बाद में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तो चेक कर रहा हूं ना, मुझे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जो जो एरियाज है उनको चेक करने का एक्सेस है क्या? हाँ, मुझे इंटरनल कंट्रोल सेल से चेक नहीं करने दिया। In this case auditor considers qualifying his opinion. क्या करेगा वो? He will qualify his opinion. Sir इसका मतलब क्या है? अब जरा एकदम है ना, ऐसा आपके बॉडी के अंदर जाएगा ना, आपका दिल एकदम खुश हो जाएगा। आप बोलोगे वाह यार सर, जिंदगी में पहली बार समझा ओपिनियन कौन सा कैसे देते हैं। अब I will consider qualifying an opinion. Qualify करना सिंपल भाषा में, I just want to mention it in my audit report. मुझे बस इसका है ना एक बात बतानी है मुझे मेंबर्स को। I just want to qualify, I just want to report it, I just want to say it to them. That's why I'm just qualifying it. What is the need to qualify? See, try to understand. ये मटेरियल है ना, मतलब ये यूजर के डिसीजन को अफेक्ट कर रहा है ना, तो मुझे, मुझे क्या है, ये यूजर्स को बताना अनिवार्य है कि यहां पे इंटरनल कंट्रोल्स चेक नहीं किए थे ऑडिटर ने। बट ये परवेसिव मेरे हिसाब से मैंने जब चेक किया तो अकाउंटिंग वगैरह सब कुछ बराबर था। You have a good center on accrual basis, yes, it was not recorded as sales. बराबर के नहीं? Closing stock was properly valued. सब कुछ मेरे को बराबर से अच्छे से दिखा मेरे को, हाँ, सब कुछ दिखा मेरे को। So I see that financial statements are perfect.
But still they had limited my scope. मैं तो बताऊंगा मेंबर्स को, क्योंकि इंटरनल कंट्रोल्स मैंने चेक किए नहीं है, तो इसके क्या पॉसिबल इफेक्ट्स होंगे मैं ये नहीं बता सकता हूं। इसके लिए what I do, I just qualify. What I do, I just qualify. And अब वो क्वालिफाइड ओपिनियन मैं कैसा दूंगा, ध्यान से सुनना। आपको याद होगा जब अपन फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क में अपन ने ओपिनियन कैसे दिया था, अनमॉडिफाइड ओपिनियन कैसे दिया था। In our opinion the accompanying financial statements give true and fair view in accordance with applicable financial reporting framework. ऐसा बोला था अपन ने। अब क्वालिफाई कैसे करेंगे, क्वालिफाई कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना। एक्सेप्ट, वर्ड क्या यूज किया, except for the reasons stated in basis for qualified opinion paragraph. कौन सा ओपिनियन बन जाएगा? क्वालिफाइड दे रहे ना अपन। पहले अपना, आपको याद है ना, ऑडिटर्स ओपिनियन, उसमें इंट्रोडक्शन, फिर अपना ओपिनियन, फिर फोर्थ पॉइंट अपना आता है, वो कौन सा है, वो वो फोर्थ पॉइंट कौन सा है अपना, बेसिस फॉर ओपिनियन। याद है ना आपको? अब बच्चों एकदम अच्छे से ध्यान से सुनना, वो बेसिस फॉर ओपिनियन अब चेंज मॉडिफाई हो जाएगा and it will be called as what, basis for qualified opinion. और वो बेसिस फॉर क्वालिफाइड ओपिनियन में अपन वो रीजन लिखेंगे कि हमको इंटरनल कंट्रोल चेक करने नहीं दिए गए थे। और अब मेन ओपिनियन में क्या लिखेंगे, except for the reasons stated in the basis for qualified opinion paragraph, गौर से सुनना, the financial statements give true and fair view. Sir क्या बोल रहे हो आप? Except for the reason stated in the basis for opinion paragraph, that is qualified opinion paragraph, the financial statement give true and fair view. Yes. Sir, क्यों? क्योंकि बच्चों, क्या मेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स यहां पे अफेक्ट हुए थे क्या? मेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट हुए थे क्या? नहीं। तो फिर सर आप बता क्यों रहे हो? अरे बताना जरूरी इसके लिए क्योंकि वो एरिया मटेरियल है और यूजर्स को इसके बारे में मालूम होना चाहिए। इसके लिए मैंने क्या किया, मैंने बोल दिया देखिए सिवाय इसके आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अभी भी ट्रू एंड फेयर व्यू देते हैं। आई बात समझ में आपको? That is what I did, I just qualified. What I did, I just qualified. अब आगे बढ़ते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं और मैं ना सेल्स एरिया चेक करने गया। अब देखो पहले क्या हुआ था ना, इंटरनल कंट्रोल चेक करने नहीं दिए थे, बट सेल्स वाकई में ब-, बराबर से मैंने चेक कर लिया था। अब उसी एग्जांपल को अपन कंटिन्यू करते हैं और मैं गया सेल्स चेक करने और मैनेजमेंट बोला हेलो इंटरनल कंट्रोल तो छोड़ो, आपको सेल्स भी चेक करने नहीं देंगे हम लोग, आपको डेटर्स भी चेक करने नहीं देंगे हम लोग। मैं बोला यार ये तो फिर गड़बड़ है, ये तो क्या डेटर्स क्या सेल्स मेरे लिए मटेरियल है क्या? ये बोलते क्यों नहीं, मटेरियल है क्या मेरे लिए? यूजर्स के लिए मटेरियल है क्या? क्या यूजर्स का डेटर्स को मद्देनजर रखते हुए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट होंगे क्या? सॉरी, यूजर्स के डिसीजंस अफेक्ट होंगे क्या? हाँ सर, डेटर्स यस, क्योंकि पता चलेगा ना कितना मार्केट से पैसा आना है उन लोगों को, बराबर। नेटवर्थ कैलकुलेट करने के लिए सर काम में आएगा सर, यस। मैनेजमेंट बोलता है डेटर्स चेक नहीं करेंगे आप लोग। मैनेजमेंट बोलता है आपको हम बस है ना एक रिटर्न रिप्रेजेंटेशन देंगे, आप उसके बेसिस पे अपना काम चला लेना। मैंने कहा यार ये तो लिमिटेशन है, मेरे को मेरा काम करने नहीं दे रहे, दिखता है ये मटेरियल भी है। हम्म। अब बात करेंगे परवेसिव की। अब ऑडिटर ने डेटर्स चेक नहीं किए, क्या उसके वजह से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट होंगे क्या? अब यस सर, कैसे? अरे provision for bad and doubtful debts, classification of debtors, सब कुछ है ना। बोलो, कोई डेटर अपने राइट ऑफ कर दिया होगा बट बाद में उसका पैसा आया होगा तो राइट बैक करना भी पड़ेगा ना। It may get affected, your financial statements may get affected. But अब मुझे ये चीजें चेक करने नहीं दे रहे आप लोग। अरे बाप रे, ऐसा मुझे नहीं खेलना आप लोगों के साथ, मैं ओपिनियन ही नहीं दूंगा। दैट इज मैं क्या कर दूंगा, अपने हाथ ऊपर कर दूंगा। I will give what? A disclaimer of opinion paragraph. I will give what? Disclaimer of opinion. Sir मतलब क्या डिस्क्लेमर? अब अब ध्यान से सुनना, wordings. Because of the reasons change हुआ कुछ? पहले क्या बोला था? एक्सेप्ट, अब क्या बोल रहे हैं? Because. Because of the reason stated in basis for disclaimer of opinion paragraph, auditor cannot express an opinion. Auditor cannot express an opinion on the possible effects on the financial statement. वो possible word आना बहुत जरूरी है।
बताऊंगा जब पढ़ेंगे तब। वो पॉसिबल क्यों? क्योंकि अपन ने चेक किया नहीं है और अपने को लगता है कि उसके पॉसिबल इफेक्ट्स मटेरियल भी है और परवेजिव भी है। देखो जरूरी नहीं है कि कोई डेटर बैड डेट का क्लासिफिकेशन ऑलरेडी बराबर से कर दिया होगा, जरूरी नहीं है कि कोई कुछ गड़बड़ होगी, बट अपन ने चेक किया क्या? नहीं, तो उसके पॉसिबल इफेक्ट्स में भी मटेरियल एंड परवेजिव। आई बात समझ में? Therefore auditor is not expressing any opinion thereon. आई बात समझ में? तो क्वालिफाइड में क्या क्या था अपन ने? अपन ने सिर्फ बताया था, सिर्फ बताया था अपन ने, सिर्फ क्वालिफाई किया था, बाकी बोला था it is true and fair. Disclaimer में क्या हुआ? Disclaimer में क्या हुआ? मटेरियल भी है भाई, मटेरियल है, चल क्वालिफाई दे सकता था तभी, बट यार अब तो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को भी अफेक्ट हो रहा है ना, बराबर के नहीं? और वो चीज मैं चेक ही नहीं कर पा रहा हूं, वो चीज मैं चेक ही नहीं कर पा रहा हूं, तो how can I express my opinion? चलो छोड़ो, I will say वो रीजन के वजह से I am not expressing an opinion, topic close. आई बात समझ में आपको? So did you get the difference between qualified opinion and disclaimer of opinion? You just qualify when you see that the restriction or the disagreement was material, but it is not affecting your financial statement. You just want to then inform it to the members or the concerned parties. Therefore, you just qualify. But when it is the case of disclaimer, you see that limitation tha, uske possible effects material bhi the, pervasive bhi tha, financial statements may get affected. Baba, I cannot express an opinion. Got it? Got it? Yes. So that is qualified and disclaimer for you. Disclaimer में कुछ चीजें अपने को खास नोट करनी होगी, because since the opinion gets modified, since the financial statements get, uh, get may get affected, may get affected, our audit report needs to be modified. So how do we modify our report? First, if you remember the 700 अपना series original audit report, so you can see कि पहले अपन बात करते हैं टाइटल, फिर उसके बाद बात करते हैं addressee, and then we talk about is the auditor's opinion, जिसके अंदर इंट्रोडक्शन में फर्स्ट अपन क्या लिखते हैं, identify the entity and state that we have audited. अब जब वो लिखते हैं ना state that we have audited, disclaimer of opinion में वो state that we have audited को कट करने का और लिखने का state that we have we were engaged. Audited cut करने का और उसके जगह क्या लिखने का, we were engaged. क्यों सर? अरे मतलब ऑडिट किया तुमने, इसका मतलब क्या हुआ, तुमने एविडेंस ऑब्टेन किया ना, बट तुमने एविडेंस ऑब्टेन किया क्या? नहीं। क्यों नहीं किया? क्योंकि सर लिमिटेशन था। इसके लिए ओपिनियन दे पाए क्या? नहीं। इसके लिए we were audited को कट करके अपन क्या लिखेंगे, we were engaged. छोटी बात है बट बड़े काम की चीज है।
एंड आगे आपको याद है फिर बेसिस ऑफ ओपिनियन पैराग्राफ में अपन ने पढ़ा था, we have conducted our audit in accordance with the standards on auditing. Number 2, refer to the section in the auditor's report that describes the auditor's responsibility in accordance with the SA. We were independent, we complied with all the ethical requirements and as per the, uh, given by the institute, code of ethics. And fourth point जो अपन ने देखा था उसमें क्या लिखा हुआ था कि the auditor has obtained sufficient and appropriate audit evidence on which he has, uh, based his opinion. बराबर। तो अब वो फोर्थ पॉइंट को भी चेंज करने का और लिखने का, the auditor has not obtained sufficient and appropriate audit evidence, therefore he cannot express an opinion. आई बात समझ में आपको? तो वो, वो चीजें चेंज होगी। समझ में आई बात? किसी को कोई दिक्कत है क्वालिफाइड और DISCLAIMER में? पूछना पड़ेगा आपको। क्वालिफाइड में जस्ट क्वालिफाई किया, मतलब जस्ट क्वालिफाई किया मतलब क्या, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट नहीं थे ना, इसके लिए अपन बोल रहे थे कि इसको छोड़ के बाकी सब अभी भी ट्रू एंड फेयर है, बट फिर DISCLAIMER में आते इसी के वजह से हम ओपिनियन नहीं दे सकते। बात समझ में आई दोनों में? यस, परफेक्ट है। अब तीसरा बच्चों, इन्वेंट्री अपन कैसे वैल्यू करते हैं, फीफो या लीफो? हाँ, फीफो या लीफो बोलते क्यों नहीं? फीफो लीफो, अरे बोलो। अरे आपको आता क्या मेरे फ्यूचर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स दोस्तों? Inventory valuation as per accounting standard 2 is valued at FIFO और LIFO, which is permissible? FIFO, LIFO, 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 थोड़ा कॉन्फिडेंस से बोलो ना, लीफो, लीफो। ये क्या हो गया? आप मैनेजमेंट नहीं है, आप ऑडिटर्स है, मैं मैनेजमेंट है, आप बोलते फीफो, मैं बोलता लीफो, दोनों के बीच में क्या हो गया? डिसएग्रीमेंट हो गया। आई बात समझ में? डिसएग्रीमेंट हो गया दोनों के बीच में। है कि दिखता है कि आपको डिसएग्रीमेंट विथ मैनेजमेंट? बोलते क्यों नहीं? यस और नो? हाँ। अब आप, आप समझिए, ये डिसएग्रीमेंट विथ मैनेजमेंट, इसका मतलब क्या है कि यहां पे having obtained audit evidence, auditor concludes that it is wrong. आई बात समझ में? मतलब मैं ऑडिटर है, मैंने एविडेंस ऑब्टेन किया है, मैं बोल रहा हूं कि तुमने वैल्यूएशन गलत किया है। मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं तुमने वैल्यूएशन गलत किया है, हेलो हेलो, मैंने एविडेंस ऑब्टेन किया है और एविडेंस के बलबूते पे मैं बोल रहा हूं कि तुमने, तुमने गलत किया है। हैविंग ऑब्टेन्ड एविडेंस, मैनेजमेंट बोलता है नहीं हमने सही किया है, लीफो पे ही करना है। अच्छा रुक जा, अब मैं ओपिनियन देगा एडवर्स।
कैसे एडवर्स? क्योंकि स्टॉक मटेरियल तो है ही, और स्टॉक का वैल्यूएशन गलत हुआ, उसके वजह से क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी अफेक्ट हुए क्या? Yes. So therefore I will give an adverse opinion because it is disagreement with management, material भी है और परवेसिव भी है। इन दैट केस मैं मेरा ओपिनियन क्या एक्सप्रेस करेगा? Because of the reason stated in adverse opinion paragraph, basis for adverse opinion paragraph, गौर से सुनना, the financial statements does not give true and fair view. आई बात समझ में? हथियार देखो कैसा बोला, DISCLAIMER में एविडेंस नहीं था, मटेरियल उसके पॉसिबल इफेक्ट्स मटेरियल और परवेसिव हो सकते थे, इसके लिए मैंने ओपिनियन नहीं दिया क्योंकि मेरे पास एविडेंस नहीं था। अब एडवर्स में एविडेंस है मेरे पास बॉस, एविडेंस प्राप्त करके बोल रहा हूं, वो मटेरियल भी है और परवेसिव भी है और वो गलत है तुम्हारा। It does not give true and fair view. मजा आएगा पढ़ के, समझ में आएगा आपको? यस। अब होता क्या है ना, और एक एग्जांपल देता हूं एडवर्स का, क्योंकि एग्जाम में आपको ऐसे ही केस स्टडीज देंगे और बोलेंगे consider, uh, in this situation which type of opinion should be given, ठीक है ना। तो आप जरा सुनना, auditor obtained audit evidence in respect to the fact that the going concern assumption of the company is no longer valid. बराबर, ऑडिटर ऑब्टेन्ड एविडेंस, वो एविडेंस क्या मिला होगा उसको? मान लो कोई जो मेजर कॉन्ट्रैक्टर है अब वो कंपनी के साथ नहीं रहा, कंपनी का जो मेजर फाइनेंस है बैंक से वो रिन्यू नहीं हुआ, बराबर, continuously there is a negative cash flow for, uh, throughout, और because of the losses the net worth has been eroded. अलग अलग रीजंस हो सकते हैं, बराबर। उसके वजह से let's say it cast a significant doubt on the entity's ability to continue as a going concern. An auditor has obtained an evidence which states कि yes, the going concern assumption is no longer valid. उसके हिसाब से आप बच्चों बताओ, CA Final लेवल पे आप चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बनने वाले हो, क्या होता है जब गोइंग कंसर्न अजम्पशन वैलिड नहीं होता? तब क्या होता है? क्या होता है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे इसका क्या इंपैक्ट आता है?
Very good. The balance sheet is shown on net realizable value. Usually we prepare our balance sheet on historical cost. बराबर कि नहीं? Subject to certain adjustments as per the required accounting standards. But जब गोइंग कंसर्न अजम्पशन वायोलेट हो जाता है तो we have to show our financial statements on realizable value. अब सोचो मैनेजमेंट अग्री नहीं करता, बोलता है नहीं नहीं ऐसा कैसा गोइंग कंसर्न वैलिड नहीं, हम तो धंधा करेंगे, आने वाले कई साल करेंगे। No, going concern is intact. अरे ऑडिटर के पास एविडेंस है, you don't have anything otherwise to prove how you are going to continue your operations, you have not provided us with any evidence, boss hello. तो फिर क्या हो जाएगा उस केस में? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मैनेजमेंट बता रही है हिस्टोरिकल कॉस्ट पे, होना चाहिए था कैसे? रियलाइजेबल वैल्यू पे। वो लोग सुन नहीं रहे, वो मटेरियल है going concern. Do you agree going concern is material? अरे हाँ सर, अगर वो आ गया ना नोट्स में the going concern assumption is no longer valid, आप जैसे इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करने की इच्छा रखेंगे क्या? नहीं। तो यूजर का डिसीजन अफेक्ट होगा और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी अफेक्ट होंगे, हाँ, बट उन्होंने चेंज किया नहीं, डिसएग्रीमेंट हाँ, मटेरियल हाँ, परवेसिव हाँ, दे दो कौन सा ओपिनियन? एडवर्स। आई बात समझ में आपको? तो ये सारी बातें होती है, ये तीन हथियार होते हैं कि अपने को अपना ओपिनियन कैसा प्लेस करना है। ये तीन वेपन्स है ऑडिटर्स के आर्मरी में। जब कभी कोई चीज होती है मटेरियल बट आपको लगता है ये यार ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अफेक्ट नहीं होगा, उस घड़ी उस समय अपन क्या करेंगे? We will just express what? A qualified opinion. बराबर। अब आपका एक चीज पेंडिंग है क्वालिफाइड ओपिनियन में, अपने को देखना है डिसएग्रीमेंट विथ मैनेजमेंट, बराबर ना, वो बाकी है ना, ये बच्चों को समझ में नहीं आता ये। सो, मैंने क्या किया, वो एचसीसी का आपको जो एनुअल रिपोर्ट दिखा रहा था ना मैं, जब अपन कल पढ़ रहे थे तब, बराबर, तो उन्होंने कुछ क्वालिफाइड ओपिनियन ही दिया और बेसिस वेसिस एकदम मस्त है ना, चकाचक दिया है। जरा देखते ना अपन क्या कहना चाह रहे हैं वो लोग, ठीक है। आओ दोस्तों अपन देखते हैं क्वालिफाइड ओपिनियन मतलब क्या कहना चाहते हैं, कैसा कहना चाहते हैं, बेसिस में क्या लिखा हुआ है। इतना जो अपन ने ज्ञान दिया है ना यहाँ पे अभी इतने लेक्चर में अपन पढ़ रहे हैं, लेट अस सी कि अपने को ये समझ में आया क्या और एग्जाम में अपन लोग इसको ड्राफ्ट कर सकते हैं क्या, क्योंकि ड्राफ्टिंग के क्वेश्चंस आ सकते हैं। देखो जब आप लोग कंपनी सेक्रेटरी अगर कोई बच्चे करते होंगे तो ड्राफ्टिंग वाला काम बहुत होता है उसके अंदर, रेजोल्यूशन ड्राफ्ट करो, ऐसा करो वैसा करो। You never know when the institute may ask, है ना। दिख रहा है क्या आपको इधर बेसिस फॉर कौन सा ओपिनियन दिया है दोस्तों? क्वालिफाइड ओपिनियन। अब क्वालिफाइड ओपिनियन दिया है ये अपने को मालूम है, बराबर के नहीं? पहले क्वालिफाइड ओपिनियन पढ़ते हैं, फिर बेसिस फॉर क्वालिफाइड ओपिनियन में आते हैं, ठीक है ना। Yes, in our opinion and to the best of our information and according to the explanation given to us, except, अरे बात समझ में? Except for the possible effects of the matter described in the basis for qualified opinion paragraph, the aforesaid standalone financial statement give the information required by the act in the manner so required and give true and fair view. उसको छोड़ के बाकी सब क्या है? True and fair है। अब ये पॉसिबल इफेक्ट जब आया ना, तो अब ये समझ जाना ये डिसएग्रीमेंट के वजह से नहीं है, ये किसके वजह से पॉसिबल इफेक्ट्स आया, मतलब ये किसके वजह से है? लिमिटेशन के वजह से। आई बात समझ में आपको? लिमिटेशन के वजह से। देखिएगा अब अपन बेसिस फॉर क्वालिफाइड ओपिनियन, ये एग्जाम में आपको ऐसे ही लिखना है, देखना रेफरेंस देना है। As stated in note 33A to the standalone financial statements, the companies, जरा ध्यान से पढ़ना, the company's non current investments, non current, current नहीं, non current investments as of 31st March 2018 include investments aggregating to 630 crores in two of its subsidiaries. 630 करोड़ के नॉन करंट इन्वेस्टमेंट दो सब्सिडरीज में है, बराबर। And non-current loans, other non-current financial assets and other current financial assets as at the date includes dues from such subsidiaries aggregating 580, 43, 6.63 crores respectively. अपने बुक्स में which are being considered good and recoverable by the management. Considering the factors stated in the aforesaid note, including valuation report from the independent valuer. Valuer का रिपोर्ट विपोर्ट लाके सब ये बोल दिया। However, अब क्या कहता है auditor? These subsidiaries have accumulated losses and their consolidated net worth is fully eroded. Further, these subsidiaries are facing liquidity constraints due to which they may not be able to realize projections made as per their respective business plans. In the absence of sufficient appropriate audit evidence, we are unable to comment on the carrying value of these non-current investments. हमारे पास क्या है इसके बारे में एविडेंस नहीं है। इंडिपेंडेंट वैल्यूअर की रिपोर्ट है, बट हमको दिखता है वो जो सब्सिडरीज है ना उनके नेटवर्थ इरोड हो चुकी है, कंटिन्यूअस लॉसेस है, तो उसकी रियलाइजेबल वैल्यू, एक्चुअल वैल्यू हम लोग नहीं दे पा रहे क्योंकि हम लोग ने उसका ऑडिट किया नहीं है, उसकी वैल्यूएशन मालूम नहीं है। सो अब क्या है, देखिए, we are unable to do it, that is a limitation on us. It is material because the investments, the inventory, the loans, it's what material, but this is not affecting your financial statements, क्योंकि सब कुछ मैनेजमेंट ने वो वैल्यूअर का रिपोर्ट वगैरह लेके कंसीडर किया है और बराबर कैरिंग वैल्यूज बताई है। So in this case auditor considers what, giving a qualified opinion. आई बात समझ में? Because it is material and not pervasive. So in the absence we consider giving qualified opinion. Our audit opinion on the standalone financial statements for the year ended 31st March 2017 was also qualified in respect of this matter.
आई बात समझ में आपको? सो, ऐसी चीजें अपने को एग्जाम में कोई केस स्टडी आपको दे सकते हैं, बराबर। सब्सिडरी में इतना है, उनकी लॉसेज है, ऐसा है वैसा है। In this case what things you will verify for the investments and express your opinion. तो ये सब चीजें आपको अच्छे से लिख के आनी पड़ेगी। आई बात समझ में? और यही बात जब आप लोग सीए बनते हो या आप एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट बनते हो तो you should be able to read the auditor's report and understand what the auditor wants to communicate. बराबर ना? जब वो कहता है पॉसिबल इफेक्ट्स, समझ में आ जाना चाहिए कि उसने एविडेंस ऑब्टेन किया नहीं है, बराबर। तो फिर वो क्या है, क्यों है, कैसे उसने वो मैटर को क्वालिफाई किया है, वो आना चाहिए आपको। Are we good? सो आपको दोस्तों <coughs> तीन ओपिनियंस आपको समझ में आ चुके हैं, क्वालिफाइड, डिस्क्लेमर एंड एडवर्स। अब कुछ खास बातें और फिर फास्ट फास्ट पढ़ लेंगे, या शायद आप घर पे पढ़ लेना उसको, घर पे ही पढ़ लेना आप उसको, आपको समझ में आ जाएगा। बट कुछ खास बात है पढ़ने के पहले देखिए, अगर आपके ऊपर पहले कोई लिमिटेशन लगता है, बात को समझना, स्पेशल पॉइंट्स, अगर आपके ऊपर कोई लिमिटेशन लगता है तो पहले डायरेक्टली बोल देने का नहीं चल अब तो मैं डिस्क्लेमर ही देगा। पहली चीज, जब आपके ऊपर कोई लिमिटेशन लगता है, what steps you need to follow is request the management और appropriate person to remove that limitation. If they are still not ready to remove that limitation, go to the higher authority, that is to say those charged with governance, and ask them to remove the limitation. If the limitation is still not removed, consider what type of opinion the auditor may give, qualified or disclaimer. Qualified है तो ठीक है, qualified देके खत्म कर देना बात को. But if you think that in this situation it warrants to give what? A disclaimer of opinion, auditor should first consider about giving his resignation where it is permitted by law. बराबर के नहीं? और फिर जब अपन रेजिग्नेशन देते हैं तो आपको याद है सेक्शन 140 सबसेक्शन 2 एक्टिवेट हो जाता है, that he has to inform company, ROC and government company होगी तो company, ROC and C and AG in form number ADT3 the facts and other reasons causing resignation. सब लिंक होना चाहिए। बट अगर वो कहता है नहीं रेजिग्नेशन पॉसिबल नहीं है, so in that case simply is to consider giving what? Disclaimer of opinion. आई बात समझ में? Yes, that is number one in respect to disclaimer. बोल बच्चा, रिटन रिप्रेजेंटेशन लेना जरूरी है क्या? The answer is no. देखो, अगर आपके पास already sufficient appropriate audit evidence है तो आपको रिटन रिप्रेजेंटेशन की जरूरत नहीं है। रिटन रिप्रेजेंटेशन बेसिकली कब यूज होता है? To support the audit evidence already obtained. आपके पास ऑलरेडी एविडेंस है, उसको सपोर्ट करने के लिए अगर आपको एक्स्ट्रा एविडेंस मिल जाए तो क्या बुरा है? एक से भले दो, बराबर के नहीं? वैसा अगर मुझे कुछ और चेक करने दे ही नहीं रहे और सिर्फ बोल रहे आप सिर्फ रिटन रिप्रेजेंटेशन के बेसिस पे काम चलाओ, तो चलेगा क्या? नहीं। अगर आपको याद होगा कल मैं जब ऐसे इसका वो पूरा लिस्ट बोल रहा था तो उसमें मैंने क्या बोला था, written representation it acts as audit evidence but it is not sufficient and appropriate audit evidence on its own. It is used to support other audit evidences. So keeping these three points in mind, अपने को एविडेंस चाहिए, बट कैसा चाहिए अपने को एविडेंस? Sufficient and appropriate. क्या written representation sufficient appropriate audit evidence है क्या अपने आप में? नहीं। तो क्या बच्चा वो काम चलेगा क्या उससे? सिर्फ उससे काम चलेगा क्या? नहीं। परफेक्ट है, ओके। ये हो गई DISCLAIMER वाली बात जो पहले थोड़ी देर पहले कर रहा था। अब बात करेंगे कुछ और खास चीज की, ध्यान से सुनना। देखिए, जब भी हम लोग क्वालिफाइड ओपिनियन देते हैं ना, क्वालिफाइड ओपिनियन के साथ अनक्वालिफाइड ओपिनियन भी दे सकते हैं, मतलब देते ही है। Qualified and unqualified goes hand in hand, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब कैसे, अपन लिखते हैं ना, except for these things financial statement gives true and fair view. जब अपन लिखते हैं they give true and fair view और we say they are as in accordance with the applicable financial reporting framework they are prepared, that is compliance framework के हिसाब से, तो we are saying what it is unqualified. But when we write except for, we say we are qualifying it. So qualified के साथ अनक्वालिफाइड जाता है, बट DISCLAIMER और एडवर्स के साथ अनक्वालिफाइड ओपिनियन कभी नहीं आएगा। आप देखो ना खुद ही सोच के, the auditor cannot express an opinion and the financial statement gives true and fair view. वो दोनों साथ में जाएंगे क्या? नहीं। बट क्वालिफाइड में except for the reasons the financial statement gives true and fair view. Qualified unqualified can go. अपन एक तरफ बोलते हैं द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर अपन ओपिनियन नहीं दे सकते and the financial statement gives true and fair view, something absurd, something wrong is there. So आपका DISCLAIMER और आपका अनक्वालिफाइड ओपिनियन साथ में नहीं जाएगा। सेम वे में आपका एडवर्स और आपका अनक्वालिफाइड भी साथ में नहीं जाएगा। मतलब the financial statement does not give true and fair view and the accompanying financial statement gives true and fair view. नहीं, तो क्वालिफाइड अनक्वालिफाइड साथ में हो सकते हैं, बट DISCLAIMER और एडवर्स के साथ अनक्वालिफाइड कभी नहीं हो सकता। आई बात समझ में आपको? So with this we wind up SA number 705। I hope वो स्टैंडर्ड आपको एकदम अभी क्लियर होगा, समझ में आया होगा, है ना। अब हम लोग यहां से आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आपको है ना ये जितना भी लिखा हुआ है ना, ये सब कुछ मैंने पढ़ा दिया है, पूरा पूरा जितना भी है ना एंड टू एंड। मतलब मैं आपको बताता हूं, आपको फिर घर पे पढ़ना है। ये टाइप किस पे डिपेंड करता है? It depends upon whether financial statements are materially misstated. आपको दिखेगा यहाँ पे मटेरियली मिसस्टेटेड और inability to obtain sufficient appropriate audit evidence. Materiality misstated मतलब डिसएग्रीमेंट है कि गलतियां है करके, और inability to obtain audit evidence मतलब अपन क्या बोलते हैं, लिमिटेशन ऑफ स्कोप है, और ये डिपेंड करता है अबाउट, बराबर, मटेरियल तो होना ही चाहिए, बट फिर डिपेंड करता है अबाउट इट्स परवेजिवनेस, बराबर, कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अफेक्ट करता है या नहीं। फिर द ऑडिटर, यहाँ पे आप देखोगे when can the auditor modify, so वो कहता है based on the audit evidence obtained when the financial statements are not free from material misstatement or he is unable to obtain sufficient appropriate audit evidence to conclude that as a whole are not free from material misstatements. So यहाँ पे आपको क्या दिखता है यहाँ पे कि यहाँ पे एक तो फर्स्ट इसमें वो डिसएग्रीमेंट की बात कर रहे हैं विच इज मटेरियल, और यहाँ पे वो सेकंड में बी में लिमिटेशन ऑफ स्कोप की बात कर रहे हैं, बराबर के नहीं। फिर वो डिपेंड करेगा उसके परवेजिवनेस पे। आई बात समझ में आपको? फिर क्वालिफाइड ओपिनियन कब दिया जाएगा, तो यही अपन ने देखा था कि हैविंग ऑब्टेन्ड ऑडिट एविडेंस, बराबर, auditor concludes that it is material but not pervasive. मतलब ये हो गया किसके लिए, ये हो गया डिसएग्रीमेंट, मटेरियल भी टिक और परवेजिव भी टिक, सॉरी परवेजिव को क्रॉस बट नॉट परवेजिव, बराबर, अपन ने चार्ट में वही लिखा था। फिर आगे अगर आप देखोगे तो unable to obtain sufficient appropriate, मतलब ये क्या हो गया अपना, ये लिमिटेशन ऑफ स्कोप। फिर यहाँ पे आप दिखेगा to which to base an opinion concludes that, ये वर्ड बहुत ध्यान में रखना, पॉसिबल इफेक्ट्स। पॉसिबल क्यों? क्योंकि अपन ने एविडेंस ऑब्टेन किया हुआ नहीं है और फ्यूचर में क्या होगा ये अपने को मालूम नहीं है, तो इसलिए वो when you are giving disclaimer और when you are giving qualified opinion because of limitation, remember to use the word possible effects. Okay, so यहाँ पे आपको दिखता है possible effects could be material but not pervasive, तो यहाँ पे मटेरियल को टिक है और परवेजिव को क्रॉस है। एडवर्स में आप यही देखोगे having obtained it is both material and pervasive. Disclaimer में unable to obtain and the possible effects are both material and pervasive, यही बनाया गया अपन ने, खत्म। फिर यहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ इनेबिलिटी, तो आप बोलेंगे एक्सेप्ट करने के पहले अगर लिमिटेशन लगाए, तो जो मैंने आपको ज्ञान दिया था ना कि पहले बोलो रिक्वेस्ट करो कि रिमूव द लिमिटेशन, नहीं तो हायर अथॉरिटी के पास जाओ, फिर अगर नहीं तो आप रेजिग्नेशन दे देना, रेजिग्नेशन पॉसिबल नहीं है तो आपने if it is not practicable और possible you give what a disclaimer of opinion, यही ज्ञान दिया था मैंने आपको, खत्म हो गई बात। फिर अदर कंसिडरेशन, मतलब ये यहाँ पे बोलता है कि आपको आप एडवर्स या डिस्क्लेमर देंगे ना तो उस समय पे you shall not also include unmodified opinion. जो मैंने बोला ना आपको कि एडवर्स और डिस्क्लेमर के साथ आप अनमोडिफाइड नहीं दे सकते, बट आप क्वालिफाइड के साथ अनक्वालिफाइड या अनमोडिफाइड दे सकते हो क्या? हाँ, वही बात हो रही थी। फिर उसके बाद ये स्पेशल कंसिडरेशन, तो अपन ने क्वालिफाइड के लिए अपन लिखेंगे एक्सेप्ट फॉर, बराबर, except for the accompanying financial statement gives true and fair view. जब एडवर्स देते हैं तो अपन लिखते हैं because of the, the financial statement do not give true and fair view. उसके बाद DISCLAIMER में आते हैं since it is unable to obtain audit evidence, auditor does not express an opinion. ये बात हो गई थी यहाँ पे। फिर अपन यहाँ पे हर एक चीज के लिए बेसिस फॉर ओपिनियन पैराग्राफ देंगे as the opinion may be. The basis for opinion paragraph will be modified to basis for qualified, basis for adverse और basis for disclaimer as appropriate. खत्म, आपका स्टैंडर्ड खत्म। सो आपको जो मैंने चार्ट और जो मैंने आपको नॉलेज दिया, आपको समझ में आ गया कि कितना इजी है एकदम। Very good. With this we complete with what our SA number 705. And उसके बाद अपन आते हैं next standard, that is SA number 706. कौन सा स्टैंडर्ड बच्चों? 706, जो किसके बारे में बात करता है? About, it talks about emphasis of matter paragraph and other matter paragraph. एकदम सिंपल, दो मिनट में खत्म कर दूंगा मैं इसको, बाद में आपको घर जाके इसको, इसको पढ़ना है पूरा। What is emphasis of matter paragraph and other matter paragraph? Try to understand. Emphasis of matter paragraph, emphasize करना। अब जैसे एक सिंपल एग्जाम्पल आप अगर देखोगे, आपको आपका कोई जूनियर बहुत सी बार आपको पूछता होगा कि भैया दीदी हमने एक पर्टिकुलर क्लासेस कहाँ लगाने हैं। क्लासेस के बारे में पूछते हैं ना आपको बहुत सारे लोग, बराबर। आप जब ऑफिस में जाते हो तो आपके ऑफिस में कोई न्यू ज्वाइनीज होता है, वो भी आपको पूछते हैं कि फाइनल के क्लासेस आप कहाँ कर रहे हो। आपने भी रादर शायद जो भी क्लासेस आपने ज्वाइन किए थे, आपने आपके सीनियर्स से पूछ के ही आपने आपके क्लासेस के डिसीजन लिए थे, बराबर। Yes, now try to understand. जब मान लो for example in future if somebody asks you, यार इंटर का ऑडिट किसके पास लगाने का, फाइनल का ऑडिट किसके पास लगाने का, you might say कि अरे यार तू हर्षद सर की क्लास लगा, बोलोगे ना ऐसे? हाँ बोलो ना, दो ठीक है। सो आप बोलोगे कि भाई तू हर्षद सर की क्लास लगा, है ना, पूरा तेरा क्लास में हो जाएगा, पढ़ के समझ के सब कुछ, everything will be done very एकदम नाइसली एंड नीटली। सो वो जो आपका जो, अ, जूनियर है वो क्या बोलेगा, ठीक है आपकी बात मान लूंगा, बट ऐसा क्यों, क्या खास बात है तुम्हारे हर्षद सर में? नहीं, बाहर और इतने फैकल्टीज है, ऑल ओवर इंडिया इतने फैकल्टीज है ऑडिट के, वर्चुअल लेक्चर सब जगह अवेलेबल होते हैं, तो why are you insisting more on Harshad sir class only? फिर आप क्या बोलते हैं, बेटा इधर आ बैठ, देखो समझाता हूँ कि क्लास में क्या-क्या होता है करके, बराबर। फिर आप उसको बोलते हो कि भाई कॉन्सेप्ट पढ़ाते हैं, फिर उसका एग्जाम्पल्स डिस्कस करते हैं, फिर उसका रिवीजन होता है, फिर क्लास में पढ़ने का टाइम दिया जाता है। अभी टाइम मतलब वो रेगुलर बैच में होता है, फास्ट ट्रैक वाले लोग और हमको कहाँ टाइम दे रहे पढ़ने के लिए, बराबर। तो ये सारी चीज़ें ऐसी होती है, बराबर कि नहीं। तो फिर then that the junior is like हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, so what you just told him about me, whatever you said is nothing but emphasis of matter. नहीं समझा बात को समझना। आपने मेरे पढ़ाने के बारे में एक ओपिनियन दिया था क्या?
कि सर अच्छा पढ़ाते हैं, तूने इसके पास क्लास करनी चाहिए, वो जूनियर को। वो junior is nothing but the user of financial statements, the user, क्योंकि अल्टीमेटली उससे क्लासेस लेने ही इज द यूजर। बात समझ में आ रही है आपको? आपने उसको एक ओपिनियन दिया ऐसा है करके, आई बात समझ में? But now what happens, he is asking और he wants to understand very clearly as to why this opinion, बराबर? सो आप उस मैटर्स के ऊपर क्या करते हो, आप इलैबोरेट करते हो, आप स्ट्रेस करते हो, आप जोर लगाते हो, आप एम्फसाइज करते हो, बराबर, ताकि वो जो मैटर आप एम्फसाइज कर रहे हो वो यूजर्स को फाइनेंशियल स्टेटमेंट समझने में आसानी हो। आई बात समझ में? आप जो भी उसको बोल रहे हो, जो मेरे में है वही चीजें बोल रहे हो ना आप उसको, बोलो यस और नो? यस। आप उसको यहां वहां की ज्ञान की बातें बोल रहे हैं क्या? नहीं, आप सिर्फ मेरे बारे में बोल रहे हो उसको। आई बात समझ में? That is emphasis of matter. अब मैं अपने ऑडिट से रिलेटेड बात करता हूं। अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ऑलरेडी कुछ मैटर्स हैं जिसके ऊपर ऑडिटर ने अपना ओपिनियन ऑलरेडी दे दिया है, बराबर। बट अब वो क्या करता है, उस मैटर के ऊपर और एविडेंस ऑब्टेन करके उसको इलैबोरेट करके अच्छे से समझाता है यूजर्स को, ताकि यूजर्स को फाइनेंशियल स्टेटमेंट समझने में आसानी हो। आई बात समझ में आपको? So the matter which is present in the financial statements being emphasized for better understanding of the financial statements or opinion by the users is nothing but called as what? Emphasis of matter paragraph. आई बात समझ में आपको? Yes. Can you see the heading? Hey guys, क्या लिखा हुआ है ऑडिट रिपोर्ट के अंदर? एम्फेसिस ऑफ मैटर, जो अपन अभी पढ़ रहे हैं। अगर आप अभी फोकस करोगे, देखो मैंने अभी तक है ना आपको स्टैंडर्ड में से अंदर कुछ नहीं पढ़ा है, सिर्फ वो थीम दिया है आपको। अब मैं उसका प्रैक्टिकल एग्जांपल बता रहा हूं आपको कि how it is given in the real life audit reports, क्योंकि ये फ्यूचर में आपका काम है। बहुत से बच्चों को जब वो सीए बन जाते फिर भी उनको मालूम नहीं होता है कि how to emphasize a particular matter, you don't know. And as after becoming CA and if you want to emphasize certain matter, आप बोलोगे नहीं आता, चलेगा क्या फिर ऐसा? नहीं। तो आप पढ़ो इसको क्या लिखा हुआ है। We draw attention to note 33B to the standalone financial statements regarding. पहली चीज तो आप क्या नोट करते हो यहां पे कि यहां पे एम्फेसिस ऑफ मैटर किसके ऊपर दिया गया है? The matter which is present in the financial statements और matter which is not present in the financial statements. बोलते क्यों नहीं? Which is present in the financial statements, बराबर के नहीं? सो, जो भी आइटम्स आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में है वही मैटर एम्फसाइज किया जाएगा। आई बात समझ में? फिर आप देखो वो किसके बारे में है?
To the standalone financial statements regarding the company's non-current investment in a subsidiary, non-current जो अपन ने ऑलरेडी वो उसमें क्वालिफाइड में दिया था, याद है, उसका बेसिस में दिया था, उसके बारे में बोल रहा वो। वो क्या बोलता है, एम्फसाइज करता है वो। अब देखो कैसे करता है एम्फसाइज। हाँ, The consolidated net worth of the aforesaid subsidiary has been fully eroded. However, based on certain estimates and other factors, including subsidiaries' future business plans, growth prospect and valuation report from the independent valuer, as described in the said note, management believes that the realizable amount is higher than the carrying value of the non-current investments, non-current loans and non-current financial assets, due to which these are considered as good and recoverable. Our opinion is not qualified in respect of this matter. आपको कुछ समझ में आया यहाँ पे? अगर आप वर्डिंग्स देखोगे तो अगर मैं आपको यहाँ पे बेसिस क्वालिफाइड ओपिनियन में लेके जाऊं बेसिस में, तो उसमें क्या लिखा हुआ था देखना, being considered good and recoverable by the management considering the factors stated in the aforesaid note including valuation report. Management ने ये किया है. However, these subsidiaries have accumulated losses etc etc. Further, these subsidiaries are facing liquidity constraint. ऐसा ऐसा वो बेस बोला है उसने. बट यहां पे अब उसने स्पेसिफिकली उन वैल्यूज जो है ना, वो, वो जो सब्सिडरीज में इन्वेस्टमेंट, उनका लोन्स, बराबर, उसके बारे में उसने क्या बोला यहां पे, तो वो क्या बोलता है यहां पे कि देखो कि सर्टन एस्टिमेट्स है, अदर फैक्टर्स इंक्लूडिंग उसके future business plans, growth prospect, valuation report, management ऐसा यकीन मानती है कि it is realizable at a much higher value. Our opinion is not qualified in this behalf. क्यों? क्योंकि अपन ने ऑलरेडी इसके ऊपर अपना ओपिनियन दे दिया है एंड अपने लिमिटेशन के वजह से अपन उसको चेक नहीं कर सकते, so we are not expressing any opinion on that behalf. तो आपको समझ में आया कि वो आइटम जो ऑलरेडी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर है, बस वो यूजर को अच्छे से समझ में आए कि बाबा ऐसा आखिर क्यों मैनेजमेंट चाहती है कि यही वैल्यू रखे करके, why the management wants to keep this value. So आप ऑडिट रिपोर्ट में ये लिखेंगे कि देखो उसके फ्यूचर बिजनेस प्लान्स, उसके ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स, इंडिपेंडेंट वैल्यूअर का रिपोर्ट, इन सारे बातों को मद्देनजर रखते हुए मैनेजमेंट ने डिसीजन लिया है। हम आपको क्यों बताना चाह रहे हैं ये, आपको क्यों बता रहे हैं ये डिटेल में, ताकि आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की वो जो फिगर है ना, बराबर, कि बाबा एग्रीगेटिंग टू 2.24 करोड़, 1281 करोड़, वो आपको एज ए यूजर उसके ऊपर कॉन्फिडेंस आए कि हाँ भैया ऑडिटर ने इसके ऊपर और ज्ञान दिया है कि आखिर मैनेजमेंट इसको अच्छा क्यों बोल रहा है।
Another note 34 to the standalone financial statements regarding uncertainties relating to recoverability of unbilled work in progress. बराबर, non-current trade receivables and current trade receivables, uh, amounting to so and so, which represents various claims raised in the earlier years in respect of projects substantially closed or suspended and where the claims are currently under negotiation. Pending the ultimate outcome of these matters, which is presently unascertainable, no adjustments have been made in the accompanying standalone financial statements. Our opinion is not qualified in this matter. अब क्या है यहाँ पे आप समझो, ये जो उनके अनसर्टेनिटीज है in respect to trade receivables और एटसेट्रा एटसेट्रा, उसके ऊपर उन्होंने कोई भी एडजस्टमेंट किया हुआ नहीं है। सिर्फ इतना ही दिखता है कि कोई भी एडजस्टमेंट किया हुआ नहीं है। अब यूजर, एज ए यूजर, आपको मे बी क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता कि ये रिकवरेबल है या नहीं है, इसमें कुछ एडजस्टमेंट होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। तो ऑडिटर बोलता है रुक जा, ठहर जा, मैं इसके ऊपर एम्फसाइज करता हूं कि हमने इसके ऊपर कोई एडजस्टमेंट किया नहीं है और क्यों नहीं किया है वो मैं एम्फसाइज कर रहा हूं यहां पे। आ रही बात समझ में? You can have lot of examples. Are you getting it? Yes. So अब जरा मैं आता हूं ऐसे 706 पे एंड फिर आपको बताता हूं what is emphasis of para, emphasis of matter paragraph. A paragraph included in the auditor's report that refers to a matter appropriately presented or disclosed in the financial statements. We bring our attention to the note so and so, note so and so, barabar, that the auditor's judgment is of such importance that it is fundamental to users' understanding of the financial statements. वो ऐसी matters के बारे में emphasize करता है so that he believes that the users very well understands the financial statements. खत्म. Emphasis of matter paragraph, that's it. आई क्या बात समझ में आपको? अब बात करेंगे अदर मैटर पैराग्राफ, क्योंकि 706 में दो आते हैं, एक आता है एम्फेसिस ऑफ मैटर और दूसरा आता है other matter paragraph. Now what is other matter paragraph? Other matter, other matter मतलब जो मैटर आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में है नहीं, बराबर, it is other than financial statements, right? A paragraph included in the auditor's report refers to the matter other than those presented or disclosed in the financial statements. जो चीजें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में है आप उसके बारे में बात करना चाहते हो तो उसको क्या बोलेंगे अपन? एम्फेसिस ऑफ मैटर। जो चीजें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नहीं है, नहीं है, उसके ऊपर आप ज्ञान देना चाहते हो, वो कहां आएगा? Other matter paragraph. क्या इनके ऑडिट रिपोर्ट में अपने को अदर मैटर भी दिखता है क्या? ए बच्चों, एम्फेसिस ऑफ मैटर दिखा, अदर मैटर आपकी पढ़ने की इच्छा है इसको?
पढ़े इसको so that we can get a clear idea कि अब हाँ ऐसा अदर मैटर में क्या डाल दिया उसने। देखना, we did not audit the separate financial statements of six joint operations. ये इनके, इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में है क्या ये? बोलो यस सर, नो नो। ये इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में है क्या? नहीं, ये किसी और के है, बट वो फिर भी आपको बता रहे अदर मैटर, बराबर, कि we did not audit. Included in these financial statements whose financial whose financial statement reflect the total assets, net liabilities as at and total revenue as considered in these standalone financial statements. The company had not prepared a separate statutory financial statements of these joint operations in accordance with the accounting principles accepted in India and which have been audited by other auditors. Our opinion insofar as it relates to the amounts and disclosures in respect of these joint operation is solely based on the report of other auditors and the conversion adjustments prepared by the management of the company. Our opinion is not qualified in this matter. कुछ पल्ले पड़ा? ये यहां पे क्या कहना चाहते हैं कि देखो हम लोग ये आपको ज्ञान क्यों दे रहे हैं, so that you understand what? You understand the way we did our audit. You understand what was our responsibility, how we, what we accepted, and you also understand how then we gave our audit report. आई बात समझ में आपको? हम लोग अदर मैटर पैराग्राफ में, ऐसे पैराग्राफ्स में क्या बात कर रहे हैं अपन, ऐसे आइटम्स के बारे में जिससे आप हमारा ऑडिट समझो, हमारी ऑडिट रिपोर्ट समझो, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझो, in respect to what those matters which are not included in the financial statements. बराबर कि नहीं? अब यहां पे क्या होता है ना, ये लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, आप बात को समझने की कोशिश करिएगा। ये लोग यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, एग्जाम्पल, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल को देखना। ये लोग क्या बोल रहे हैं कि बाबा हमारे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर जो है ना, क्या है लिखा हुआ है, we did not audit the separate financial statements included in these financial statements whose financial statement reflect ऐसे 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 ये तो जॉइंट वेंचर्स, अपन ने किसी और के साथ जॉइंट वेंचर किया था, तो वो क्या बोलता है, सिंपल बात कि वो जो जॉइंट वेंचर्स जिसके साथ हम लोग थे ना, उनके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमने ऑडिट किए हुए नहीं है। तो हमने जो भी वो फिगर्स कंसीडर करे हैं, we have considered it based on the audit reports of the other auditors, बराबर के नहीं? सो आप बस हमारा ऑडिट समझिए, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझिए। ये चीजें अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जो है ना, बराबर, इसके ऊपर हम लोग नहीं बोल रहे, हम लोग अब किसके बारे में बोल रहे हैं, other than the financial statements. आई बात समझ में आपको? एंड फिर लास्ट में इधर क्या लिखता है, in this case he should consider that ये अलग हेडिंग में देना है उसको, बराबर। फिर उसके बाद indicate that the auditor's opinion is not modified in respect to this matter, ये अपने नोट्स में पढ़ रहे हैं। और आपको हर बार वो एक लाइन दिखती है कि नीचे, our opinion is not modified और not qualified in this matter, बराबर के नहीं? यस। एंड सेम वे में you include a separate heading called as other matter. Exactly other matter ही लिखा है क्या यहाँ पे? बोलो यस और no? Yes. So this is what my dear friends we complete with SA number 706। खत्म हो गया। आई बात समझ में आपको? यस। अब जरा एक चीज है ना, थोड़ा ध्यान से सुनना, क्योंकि बच्चों में एक अनशंट कंफ्यूजन जो होता है ना, वो है 706 को लेके और 701 को लेके। आ रही बात समझ में? 706 को लेके और 701 को लेके। क्यों? अब 706 में क्या लिखा हुआ है? एम्फेसिस ऑफ मैटर, बराबर, और अदर मैटर पैराग्राफ। और अब 701 में क्या लिखा हुआ है? की ऑडिट मैटर्स। अब पंगा हो जाता है यहाँ पे, सबको लगता है सर 701 और 706 एक ही ना बॉस। 701 में क्या लिखा हुआ है? की ऑडिट मैटर्स। अब what is key audit matters, ये जरा बात को समझना आप, फिर बाद में वो स्टैंडर्ड घर पे पढ़ लेना। 701 एकदम मेन पॉइंट बताता हूं आपको, key audit matters. Emphasis of matter क्या बोलता है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जो चीजें आती है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, so that the users understand the financial statements. Other matter paragraph में अपन क्या बोलते हैं कि जो चीजें आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नहीं है बट हम लोग वो डालते हैं, क्यों? क्योंकि आपको हमारा ऑडिट, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज और हमारी ऑडिट रिपोर्ट, ये तीनों आपको समझ में आए, इसके लिए हम लोग अदर मैटर देते हैं। अब की ऑडिट मैटर मतलब क्या? ये स्टैंडर्ड लाया गया बेसिकली, उसके पर्पस स्टार्टिंग में लिखा हुआ है to enhance the communicative value of the audit report, to enhance the communicative value of the audit report. Sir मतलब क्या? अब की ऑडिट मैटर, दोस्तों जब मेरे पास ध्यान देना एक सेकंड के लिए, की ऑडिट मैटर, जब जब मैं ऑडिट कर रहा था ना, ऑडिट करते दौरान मुझे कुछ ऐसे मैटर्स मिले, बराबर, which were crucial, which were key, which were of paramount importance to come to my judgment. They were very key, बराबर, when I was doing my audit, बराबर। So मैं, that is SA 701 बोलता है कि यार ऑडिटर, तू जब ऑडिट परफॉर्म कर रहा था, ऑडिट करते करते तुझे ऐसे जो की मैटर्स मिले ना, तू वो भी तेरे यूजर्स को बता दे कि जब मैं ऑडिट कर रहा था मेरे लिए ये क्रूशियल मैटर्स थे, I want to communicate this in my audit report. आई बात समझ में आपको? Key audit matters. So try to understand, audit करते दौरान मुझे जो की मैटर्स मिलते हैं उसके बारे में मेंशन करना SA 701।
आई बात समझ में? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर ही कोई मैटर है उसके बारे में बताना, so that the user understands the financial statements, emphasis of matter. Financial statements जो मैं जो मैटर नहीं है बट फिर भी मैं बताता हूं ताकि आप मेरा ऑडिट, ऑडिट रिस्पॉन्सिबिलिटीज और ऑडिट रिपोर्ट समझिए, उसको मैं क्या बोलूंगा? Other matter paragraph. So you understand key audit matters. So now sir we want an example for key audit matters. कभी-कभी जब मैं ऑडिट करता हूं कोई कोई चीजों के बारे में मैनेजमेंट एस्टिमेट लगाता है बॉस, बराबर, useful life of an asset, contingent liability, doubtful debts, this estimates, बराबर, इससे रिलेटेड ऑडिटर के पास कोई सफिशिएंट अप्रोप्रिएट एविडेंस नहीं होता क्योंकि ये एस्टिमेट है, it is subjective, it varies from person to person. Do you agree with this? Now for example your the air conditioners, आपको क्या लगता है ये एसी कितने महीने कितने साल चलेगा? आप बोलोगे एक साल, ये बोलेगा सर छह महीने क्योंकि इतना कांस्टेंट यूसेज है, ये बोलेगी आठ सा-, आठ महीने, ये बोलेगा दो साल, बराबर कि नहीं? Every person in the management has a different, uh, opinion about what the useful life or about the debtors, whether to consider as good or bad, or about the accounting policies, बराबर कि नहीं? So as an auditor I have to consider this. This becomes what? A key audit matter. Transaction with related parties may have a risk of material misstatement, and any risk which has a material misstatement, बराबर, becomes a key matter for me in my audit. तो मैं क्या करूंगा इस केस में? मैं यहां पे इन मैटर्स के बारे में बोलो ना बच्चों 701 में बात करूंगा। That is key audit matters. Last point in this, दो पॉइंट्स, लास्ट नहीं, दो पॉइंट्स बोलने हैं मुझे। जब भी हम लोग की ऑडिट मैटर देते हैं ना, जब भी हम लोग की ऑडिट मैटर देते हैं ना, वो की मैटर अपने को जज करना है based on the financial statements as a whole and not as a individual section. पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को कंसीडर करते हुए क्या वो मैटर आपको की लगता है क्या? If the answer is yes then you give it under SA 701 key audit matters. Audit report के अंदर अपना जो सिक्स्थ पॉइंट है ना की ऑडिट मैटर्स, तब देना है, taken as a financial statement as a whole. अब इन्वेंट्री एज अ होल अगर कुछ गलत वैल्यू किया गया है तो I will give it under key audit matters, उसका कुछ ऑडिट करते समय। बट अगर इन्वेंट्री के अंदर ए बी सी में ए में अगर कुछ गड़बड़ होगी बट वो एज ए इन्वेंट्री ए में, तो वो मैं रिपोर्ट नहीं करूंगा, but as a financial statements as a whole में अगर होगा तो मैं रिपोर्ट करूंगा। आई बात समझ में? This SA will not be applicable, not be applicable, last point बोल रहा हूं, this SA will not be applicable when the auditor has expressed an disclaimer of opinion.
Sir disclaimer opinion दिया तो उस समय की ऑडिट मैटर नहीं देने के? नहीं। क्यों नहीं देने के? क्योंकि तुमने ऑडिट ही नहीं किया ना, क्योंकि तुमको एविडेंस ही नहीं मिला ना। अब एविडेंस ही नहीं मिला तो ऑडिट नहीं किया, ऑडिट नहीं किया तो की ऑडिट मैटर्स कहां से दोगे? आई बात समझ में आपको? बट अगर कोई लॉ या रेगुलेशन बोलता है ना डिस्क्लेमर दिया है उसके बावजूद आपको की ऑडिट मैटर्स बताने पड़ेंगे, तो जो जो चीजें आपने एक्चुअली वेरीफाई करी है उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा। आई बात समझ में आपको? Yes, so here we complete with what SA 701 and the chapter audit report.